हेलो स्टूडेंट, कैसे हो सभी? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे एंड हेल्दी होंगे। आज one shot one chapter के अंदर हम लोग चैप्टर कवर करेंगे थर्टीन वाला, जो है Photosynthesis वाला, और काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। एक ही शॉट के अंदर, एक ही वीडियो के अंदर कंप्लीट चैप्टर का यूटिलाइजेशन हम लोग करेंगे, complete chapter को हम लोग समझेंगे, लाइन टू लाइन समझेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर का quick revision. Okay, first paragraph को अगर हम लोग पढ़ें तो इसके अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोगों को याद रखनी है। ओके, तो वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। कुछ चीज़ें इसके अंदर उन्होंने कंसिडर नहीं किया, फिर भी हम लोगों को वो आनी चाहिए। तो सारी चीज़ें मैं आपको एक स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, ध्यान से देखना। पहला पॉइंट, अगर Photosynthesis से रिगार्डिंग हम लोग समझे तो पहला पॉइंट आता है जो फोटोसिंथेटिक रिएक्शंस होती है, इसके अंदर एक्चुअली होता है कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू जो होता है वो कन्वर्ट होता है ऑर्गेनिक फॉर्म के अंदर, जिसे हम लोग ग्लूकोज बोलते हैं। ओके, पहला चीज़ तो हमको ये याद रखना है। सेकंड चीज़ हमको याद रखना है, ये जो रिएक्शन होती है वो एक्चुअली रिडक्शन प्रोसेस होती है। कैसी होती है ये? रिडक्शन प्रोसेस होती है। हालांकि अभी यहाँ पर उन्होंने नहीं बता रखा, लेकिन आगे उन्होंने बता रखा है जब हम लोग कैल्विन साइकिल पढ़ेंगे तो वहाँ पर सी ओ टू का रिडक्शन यानी अपचयन हम लोग करते हैं, जिससे ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है। तो एक्चुअली जो फोटोसिंथेटिक रिएक्शन होती है वो कैसी प्रोसेस है? वो रिडक्शन प्रोसेस है। कैसी है वो? रिडक्शन प्रोसेस ये होती है। दूसरा पॉइंट हमको याद रखना है। Then हमको ये याद रखना है कि जो फोटोसिंथेटिक रिएक्शंस होती है, जो Photosynthesis होता है, वो एक एंडोथर्मिक रिएक्शन होती है। कैसी होती है? एक एंडोथर्मिक, एंडोथर्मिक रिएक्शन होती है, जिसको हम लोग उष्माशोषी बोलते हैं। उष्माशोषी क्योंकि यहाँ पर सनलाइट का अब्जॉर्प्शन होता है, अवशोषण होता है। ऑब्वियस सी बात है, ये कैसी प्रोसेस होती है? ये एंडोथर्मिक प्रोसेस होती है। यहाँ पर एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। Then हमको बात करें तो इसके अंदर याद रखना ये एक प्रकार की एनाबॉलिक प्रोसेस होती है। कैसी प्रोसेस है यह? एनाबॉलिक। एनाबॉलिक एनाबॉलिक का मतलब क्या होता है? यहाँ पर कोई ना कोई कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है। एक होता है कैटाबॉलिक, जिसमें कंपाउंड का ब्रेकडाउन होता है, टूटता है। तो एनाबॉलिक जो प्रोसेस होती है वो Photosynthesis को हम लोग बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है। एक प्रकार की ये एनाबॉलिक रिएक्शन होती है। ठीक है, तो कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हम लोगों को याद रखना है? पहला तो ये एक रिडक्शन प्रोसेस है, दूसरा ये एंडोथर्मिक होता है, तीसरा ये एनाबॉलिक प्रोसेस होता है, क्योंकि यहाँ पर एंजाइम्स इन्वॉल्व होते हैं। लास्ट पॉइंट हमको याद रखना है कि ये एक प्रकार का फिजियोकेमिकल चेंज होता है। देखो यहाँ पे लिख रखा है कैसा प्रोसेस है, ये फिजियोकेमिकल प्रोसेस होता है। तो Photosynthesis एक प्रकार का फिजियोकेमिकल प्रोसेस होता है। पॉइंट क्लियर हो गया? ओके, तो इतनी सारी चीजें हमको इस फर्स्ट पैरा के रिगार्डिंग याद रखनी है। तो सारी चीजों को आप अपनी एनसीईआरटी के अंदर साइड में एरोमा करके जरूर लिख लेना, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने अलग अलग जगह पे दिया ये सारी बातें, लेकिन हम लोगों को यहीं पर ये लिखना है। ओके, पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण में उपयोग की गई सूर्य ऊर्जा यानी कि जो सनलाइट होती है वो पृथ्वी पर जीवन का आधार है। ऑब्वियस सी बात है, बिल्कुल सही है, क्योंकि सनलाइट के प्रेजेंस में फूड का फॉर्मेशन होता है और जितने भी जीव जंतु होते हैं वो डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली प्लांट्स के ऊपर ही डिपेंड होते हैं। प्रकाश संश्लेषण के महत्वपूर्ण होने के दो कारण होता है। कौन कौन से कारण हैं जिनके द्वारा प्रकाश संश्लेषण होता है? जैसे पहला तो पृथ्वी पर जितने भी खाद्य पदार्थ होते हैं वो उनका प्राथमिक सोर्स क्या होता है? Photosynthesis होता है। जैसे मैंने कहा ना कि डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली हम यानी जीव जंतु जो होते हैं वो कंप्लीटली प्लांट्स के ऊपर डिपेंड रहते हैं। ठीक है, तो पहला तो फोटोसिंथेटिक होने का पर्पज ये है कि इनसे खाद्य पदार्थों का पूर्ति हो सके। दूसरा, जब Photosynthesis होता है, जब प्रकाश संश्लेषण होता है तो यहाँ पर ऑक्सीजन मुक्त होती है। यहाँ पर क्या मुक्त होती है? ऑक्सीजन, जो कि वायुमंडल के अंदर डिफ्यूजन के थ्रू स्टोमेटा के अंदर, स्टोमेटा के द्वारा ये बाहर आ जाती है। ठीक है, तो प्रकाश संश्लेषण के महत्वपूर्ण होने के दो कारण हमको याद रखना है। पहला तो पृथ्वी पर समस्त खाद्य पदार्थों का ये प्राइमरी सोर्स है और दूसरा ये वायुमंडल के अंदर ऑक्सीजन छोड़ता है। इतनी बात क्लियर होगी। ओके, लास्ट पॉइंट हमको याद रखना है कि जो ये जो Photosynthesis होता है, प्रकाश ऊर्जा को ये रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है। पहले पैरा अच्छे से क्लियर हो गया आप लोगों का। जो मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट बताए बताए हैं वो आप प्लीज़ इसको एनसीईआरटी के अंदर साइड में जरूर नोट करना। Then हम लोग बात करते हैं इसके अंदर, जैसे अर्ली क्लासेस के अंदर पहले पिछली जो क्लासेस थी, ठीक है, लोअर क्लासेस थी, उसके अंदर हम लोगों ने पढ़ा भी है कि जो Photosynthesis होता है उसके अंदर क्या क्या चीज़ होना चाहिए। लाइक क्लोरोफिल के अंदर ये होता है, प्रकाश की आवश्यकता होती है, कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर रिएक्शन करता है किसके साथ में, एच टू ओ के साथ में। ओके, तो प्रकाश संश्लेषण के लिए ये सारी चीज़ें आवश्यक होती है। क्लियर सी बात हो गई, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कुछ एक्सपेरिमेंट के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट है और डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन बनता है NEET पर्पज से। ओके, देखिए पहला जो एक्सपेरिमेंट आता है जो हम छोटी क्लासेस के अंदर पढ़ते हैं, पहला एक्सपेरिमेंट का नाम है वेरीजेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट। ठीक है, कौन सा एक्सपेरिमेंट है? वेरीजेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट। तो इसमें एक्चुअली होता क्या है, जो पत्ती होती है, जो लीफ होती है, उसको आधे भाग को तो काले कागज से ढक देते हैं और आधे भाग को प्रकाश के अंदर रहने देते हैं। ठीक है, तो हाफ जो पार्ट होता है उसको तो काले कागज से ढक देते हैं और आधा पत्ती का जो हिस्सा होता है उसको हम लोग लाइट के अंदर रखते हैं, जिससे क्या होता है, जो हिस्सा प्रकाश के अंदर रखा होता है उसके अंदर तो स्टार्च यानी कि मांड बन जाता है, जबकि जो काले कागज से हम लोग उसको कवर करते हैं उसके अंदर फूड का फॉर्मेशन नहीं होता है। क्लियर होगी? ओके, तो इस एक्सपेरिमेंट से हमको क्या मिलता है, क्या पता चलता है इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा? तो इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा यह पता चलता है कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया सूर्य के प्रकाश में होती है और ये पेड़ के केवल हरे भाग के अंदर ही संपन्न होती है। याद रखना, इस एक्सपेरिमेंट से हमको क्या पता चलता है कि फोटोसिंथेटिक जो रिएक्शन होती है वो लाइट के प्रेजेंस में होती है और केवल और केवल प्लांट के ग्रीन पार्ट के अंदर ये होती है। इतनी बात क्लियर हो गई? ओके, नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट आता है जो हम लोग लोअर क्लासेस के अंदर पढ़ते हैं, इसको भी। इस एक्सपेरिमेंट का नाम है von Mohl half leaf experiment. वैसे पूरा नाम है वॉन मोहल हाफ लीफ हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट, जिसको हम लोग आधी पत्ती प्रयोग भी बोलते हैं। इसके अंदर होता क्या है, इस प्रयोग के अंदर आधी पत्ती को आंशिक रूप से, जैसे आधी पत्ती को क्या करते हैं, परखनली के अंदर ढक देते हैं और परखनली के अंदर KOH यानी कि पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से भीगी हुई रुई रख देते हैं। अब KOH का काम क्या होता है, ये CO2 को अब्जॉर्ब करने का काम करता है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, CO2 को अब्जॉर्ब कर लेता है। अब आपको पता है उस परखनली के अंदर जितना भी भाग था पत्ती का उसको CO2 नहीं मिलेगी, क्योंकि वहां पर KOH ने CO2 को अब्जॉर्ब कर लिया है। तो ऑब्वियस सी बात है उस आधे पार्ट के अंदर फूड का फॉर्मेशन बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। जबकि शेष भाग जो लाइट के अंदर रह रहा है तो उसके अंदर तो फूड का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो इसके बाद इस उपकरण को कुछ समय के लिए हम लोग धूप में रख देंगे, ठीक है भाई रख दिया। तो कुछ समय के बाद आप स्टार्च के लिए पत्ते का परीक्षण करते हो। अब यहाँ पर आता है स्टार्च के अंदर स्टार्च का जो टेस्ट होता है वो कौन सा टेस्ट होता है, याद रखना, उसको हम लोग बोलते हैं आयोडीन टेस्ट। आप यहाँ पे लिख भी लेना आयोडीन, आयोडीन टेस्ट या आयोडीन परीक्षण हम इसको बोलते हैं। इस परीक्षण के अंदर आपको पता लगेगा कि पत्ती का वह भाग जो परखनली के अंदर था, यानी जिसको CO2 नहीं मिल रही थी, उसमें तो स्टार्च की पुष्टि नहीं होती, नहीं होगी भैया, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि उसको CO2 नहीं मिली। और जो भाग प्रकाश में था यानी जो ओपन था उसमें स्टार्च की पुष्टि होती है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है उसको लाइट मिल रही है, उसको CO2 वगैरह मिल रही है, तो वहाँ पर आपको पता है ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है। तो इस प्रयोग से हमको क्या प्राप्त होता है, क्या पता चलता है? तो इस प्रयोग से हमको पता चलता है कि Photosynthesis के लिए CO2 की आवश्यकता, CO2 कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर CO2 नहीं होगा तो याद रखना प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा। तो दोनों एक्सपेरिमेंट आपको याद रखने हैं, ओके। दोनों एक्सपेरिमेंट से हमको क्या पता चलता है वो हमको याद रखना है। अब बात करते हैं अर्ली एक्सपेरिमेंट, यानी कि अपनी इस मेन जो एक्सपेरिमेंट थे उनकी हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहला एक्सपेरिमेंट निकल के आता है जोसेफ प्रिस्टले का एक्सपेरिमेंट, जिसको हम लोग बोलते हैं बेल जार एक्सपेरिमेंट। काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट था क्योंकि शुरुआत इन्होंने की थी। अब इन्होंने 1770 के अंदर बहुत सारे प्रयोग किए थे। तो इनके द्वारा किया गया जो प्रयोग था वो बताता है कि वायु यानी हवा की एक अनिवार्य भूमिका होती है। क्या है? हवा की एक अनिवार्य भूमिका होती है। उन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट किया था, एक बेलजार के अंदर जलती हुई मोमबत्ती रखी तो उन्होंने देखा कि यार कुछ समय पश्चात बुझ जाती है। दूसरा उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया कि जीवित चूहा उन्होंने इस बेलजार के अंदर रखा, उसका भी कुछ समय पश्चात दम घुटने से मृत्यु हो जाती है, वो भी मर जाता है। तो उन्होंने ये निष्कर्ष निकाला कि यार जलती हुई मोमबत्ती हो या फिर कोई प्राणी हो, ये वायु से सांस लेते हैं और ये हवा को क्षति पहुंचाते हैं। यानी कि आज तो हमको पता है कि ये वायु से ऑक्सीजन लेते हैं और ऑक्सीजन की ये हवा को क्षति पहुंचा रहे हैं। क्लियर सी बात होगी। लेकिन जब उन्होंने इसी बेलजार के अंदर क्या रखा, पुदीने का प्लांट रखा यानी मिंट प्लांट रखा, तो इन्होंने तीनों चीज़ एक साथ रखी थी, मिंट प्लांट, ठीक है, मिंट प्लांट हो गया, जलती मोमबत्ती होगी और चूहा हो गया। फिर उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट को धूप में रखा और कुछ समय पश्चात देखा कि जलती हुई मोमबत्ती एज it is जल रही है, चूहा भी जीवित है। यानी कि उन्होंने ये निष्कर्ष निकाला कि पौधे उस वायु की क्षतिपूर्ति करते हैं जिससे सांस लेने वाले प्राणी और जलती हुई मोमबत्ती कम कर देती है। अब तो हमको पता चल गया है किसकी पूर्ति करता है, ऑक्सीजन की, क्योंकि सांस लेने वाले प्राणी ऑक्सीजन ले रहे हैं हवा से और जलती हुई मोमबत्ती भी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जल रही है, दोनों ही ऑक्सीजन की कमी कर रही है हवा से। तो इसकी क्षतिपूर्ति कौन करता है? प्लांट करते हैं, पौधे करते हैं। और आपको पता है कि Photosynthesis के अंदर जो ऑक्सीजन होती है वो वाटर के ब्रेक होने पर निकलती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों को याद रखना। तो जोसेफ प्रिस्टले ने याद रखना ऑक्सीजन की खोज की थी। तो यहाँ पर लिखा हुआ भी है 1774 के अंदर ऑक्सीजन की खोज इन्होंने की थी। इतना क्लियर हो गया, ठीक है। उसके बाद इस पैरा के अंदर उन्होंने बताया कि किस तरह से उन्होंने सेटअप किया था, आप भी करके देख सकते हो। नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट की बात करते हैं जो दिया था जॉन इंजन हाउस ने। काफ़ी इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट था। उन्होंने पहले तो इसी यानी जोसेफ प्रिस्टले का जो एक्सपेरिमेंट था उसी को ही रीयूज किया, यानी प्रिस्टले वाला जो सेटअप था उसी का ही उन्होंने यूज किया था। इन्होंने क्या किया, एक बार तो इसको लाइट की प्रेजेंस में रखा और फिर उसको डार्क में रखा, यानी कि लाइट की एब्सेंस में रखा। तो जब इन्होंने लाइट की प्रेजेंस में रखा इस एक्सपेरिमेंट को, तो उन्होंने देखा कि चूहा भी जीवित है और जलती मोमबत्ती एज it is जल रही है, पुदीने का प्लांट भी बिल्कुल सही है, तीनों चीज़ सही है। लेकिन जैसे इन्होंने अंधेरे में रखा ये एक्सपेरिमेंट, तो उन्होंने देखा कि कुछ समय पश्चात जो जलती हुई मोमबत्ती है वो बुझ जाती है और चूहा भी मर जाता है। याद रखना यही एज it is जो एक्सपेरिमेंट था उन्होंने एक बार तो अंधेरे में किया और फिर एक बार सूर्य की रोशनी में किया था। इससे उनको पता लगा कि पौधे की इस क्रिया में सूर्य का प्रकाश कितना ज़्यादा अनिवार्य है, लाइट की इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा है। इन्होंने इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू पता लगा लिया, क्योंकि जब लाइट की प्रेजेंस होती है तभी फोटोसिंथेटिक रिएक्शंस होती है और ऑक्सीजन रिलीज होती है। इस ऑक्सीजन का उपयोग जलती हुई मोमबत्ती करती है और चूहा करता है। यह जलती हुई मोमबत्तियां सांस लेने वाले प्राणी द्वारा खराब हुई वायु को शुद्ध बनाता है। क्यों बनाता है आपको पता चल गया, Photosynthesis होता है जिससे ऑक्सीजन रिलीज होती है। दूसरी तरफ इंजन हाउस ने एक और एक्सपेरिमेंट किया जो था एक एक्वाटिक प्लांट के ऊपर। क्या था? एक एक्वाटिक प्लांट के ऊपर। उस प्लांट का नाम जरूर आप लिखना, उस प्लांट का नाम था हाइड्रिला। क्या नाम था? हाइड्रिला। आप यहां पर जरूर नोट करना, हाइड्रिला, ठीक है। तो हाइड्रिला उन्होंने एक एक्वाटिक प्लांट लिया, जैसे मैं कहूं कि ये एक कोई कंटेनर है, उसके अंदर इन्होंने हाइड्रिला एक प्लांट लिया है, ठीक है, ओके, जलीय पौधा है और उन्होंने इसके अंदर जल भर रखा है, अच्छे से जल भर रखा, ओके। अब उन्होंने क्या किया, इस सेटअप को इन्होंने धूप में रखा, यानी कि लाइट के अंदर रखा। जैसे उन्होंने लाइट के अंदर इस सेटअप को रखा तो यहाँ पर इस प्लांट के जो ग्रीन पार्ट होता है वहां से बबल्स निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। वहां से क्या निकलना स्टार्ट हो जाते हैं? बबल्स, बुलबुले निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। आपको पता है ये प्लांट फोटोसिंथेटिक रिएक्शंस करेगा, प्रकाश संश्लेषण करेगा, जिससे भोजन बनाता है और साथ में ऑक्सीजन रिलीज होती है और ये ऑक्सीजन इन बबल्स के फॉर्म में बाहर निकलती है। बाद में क्या किया इन्होंने, इस कंप्लीट सेटअप को रखा था डार्क के अंदर, डार्क के अंदर। तो अंधेरे में जैसे ही सेटअप को रखते हैं तो यहाँ पर इस एक्वाटिक प्लांट से किसी भी प्रकार के बुलबुले नहीं निकल रहे थे।
इन बुलबुलों की पहचान की बात करें तो आज हमको पता है इनको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑक्सीजन बोलते हैं। ये बुलबुले किसके बन रहे थे? ऑक्सीजन के बन रहे थे, ऑक्सीजन गैस के बन रहे थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसकी रीडिंग लगाते हैं। यानी एक एक्वाटिक प्लांट, यानी इन्होंने हाइड्रिला लिया था और तेज धूप के अंदर पौधे के हरे भाग के आसपास छोटे-छोटे बुलबुले बन गए, ठीक है। जबकि इस सेटअप को इन्होंने अंधेरे में रखा तो देखा कि आसपास किसी भी प्रकार के बुलबुले नहीं बन रहे थे और बाद में इन्होंने इस बुलबुलों की पहचान किसके रूप में की थी? ऑक्सीजन के रूप में की थी, ठीक है। तो उन्होंने ये देखा कि पौधे का केवल ग्रीन पार्ट, हरा भाग ही ऑक्सीजन छोड़ता है। इनडायरेक्टली इन्होंने ऑक्सीजन का नाम लिया है, डायरेक्टली हम कहें तो हरा भाग ही पौधे का प्रकाश संश्लेषण करता है। अब ये प्रकाश संश्लेषण कहाँ पर करता है, किस भाग में करता है, इसकी जानकारी अठारह सौ चौरासी से पहले नहीं थी। जैसे अठारह सौ चौरासी के अंदर जूलियस वेंशोस ने अपना प्रमाण दिया, तब हमको पता चला कि ग्लूकोज यानी शर्करा जो बनती है वो पौधे के ग्रीन भाग के अंदर बनती है, जिसके अंदर क्लोरो, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लोरोफिल बोलते हैं। तो पौधे का जो हरा भाग होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लोरोफिल बोलते हैं। और ये क्लोरोफिल कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं बच्चों, याद रखना, ये क्लोरोप्लास्ट के अंदर उपस्थित होता है। तो उसने बताया कि पौधे के हरे भाग के अंदर ग्लूकोज बनता है और ग्लूकोज मोस्टली किस फॉर्म में स्टोर होता है, स्टार्च के फॉर्म में स्टोर होता है। ये बात किसने बताई थी, जूलियस वेंसेस ने ये बात हमको बताई थी। नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट आता है जो किया था टी डब्ल्यू एंजलमैन ने किया था। ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट था, काफ़ी अच्छा एक्सपेरिमेंट था, ध्यान से समझना इसको। टी डब्ल्यू एंजलमैन एक्चुअली क्या किया था इन्होंने, ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे एक सेटअप बना रहा हूँ। इन्होंने एक लाइट का बिंब लिया, ये लाइट बिंब है, इन्होंने गुजारा इसको प्रिज्म से। ये प्रिज्म से गुजारेंगे तो अपने लाइट, अपने वेवलेंथ के अकॉर्डिंग ये क्या होगी, लाइट स्प्लिट हो जाएगी। फिर उन्होंने इसको एक सेटअप के ऊपर पेनिट्रेट करवाया, ठीक है। इसके अंदर इन्होंने एक फिलामेंटस एल्गी ली, जैसे कि मैं ये बना रहा हूँ, ये फिलामेंटस एल्गी है। इसका नाम भी आप लोगों को याद रखना, इस एल्गी का नाम है क्लेडोफोरा। क्या नाम है इसका? क्लेडोफोरा। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ क्लेडोफोरा। इस एल्गी का क्या नाम है? क्लेडोफोरा। ये फिलामेंटस एल्गी है। ध्यान से समझना, इन्होंने एक लाइट का बिंब यहाँ से प्रिज्म से गुजारा जो अपने अलग-अलग वेवलेंथ के अंदर स्प्लिट हो चुकी है और ये कहाँ पर गिर रही है, एक एक्वेटिक एल्गी है, ये फिलामेंटस एल्गी है जिसका नाम है क्लेडोफोरा। यहाँ पर ये लाइट गिर रही है। अब इसके अंदर उन्होंने क्या यूज किया, इसके अंदर उन्होंने एक एरोबिक बैक्टीरिया यूज किए थे, बहुत सारे। क्या यूज किए थे? एरोबिक बैक्टीरिया इसी सेटअप के अंदर। अब आपको पता है एरोबिक बैक्टीरिया ऑक्सीजन की उपस्थिति के अंदर ही सर्वाइव करेंगे। तो जैसे ही उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट को विजुअलाइज किया, इन्होंने देखा कि जो लाइट की wavelength blue and red colour की जो वेवलेंथ जहां पर गिर रही है, जहां पर गिर रही है वहां पर ये ऑक्सी बैक्टीरिया, ये एरोबिक बैक्टीरिया ग्रुप बना रहे हैं, यानी इकट्ठे हो रहे हैं। तो जिस रीजन के अंदर ये इकट्ठे हो रहे हैं वो कौन सा रीजन है, जहां पर ब्लू और रेड कलर की जो वेवलेंथ की लाइट है जहां पर गिर रही है वहां पर ये ऑक्सी बैक्टीरिया इकट्ठे हो रहे हैं। उन्होंने फिर निष्कर्ष निकाला कि ब्लू और रेड लाइट की जो वेवलेंथ की जो रेड लाइट है वहां पर Photosynthesis फास्ट होता है, जिसके रिगार्डिंग जहां पर ऑक्सीजन रिलीज होती है और एरोबिक बैक्टीरिया को क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। तो चलिए अब इस पैरा की हम लोग रीडिंग लगाते हैं। द्वारा किए गए रोचक प्रयोग पर ध्यान देते हैं। चलो देते हैं। इन्होंने प्रिज्म की सहायता से प्रकाश को स्पेक्ट्रमी घटकों में अलग किया, कर दिया, और फिर एक हरे शैवाल जिसका नाम है क्लेडोफोरा, उसको ध्यान से देखना, हरे शैवाल के साथ में क्या रखा था इन्होंने, ऑक्सी बैक्टीरिया यानी कि एरोबिक बैक्टीरिया के साथ इन्होंने रखा था। अब उसके ऊपर ये लाइट उन्होंने डाली। अब बैक्टीरिया का उपयोग ऑक्सीजन निकलने का केंद्र पता लगाने के लिए किया था, यानी ये बैक्टीरिया वहां पर ज़्यादा इकट्ठे हो गए जहां पर ऑक्सीजन ज़्यादा निकल रही है। तो उन्होंने पाया कि बैक्टीरिया मोस्टली लाल और नीले प्रकाश क्षेत्र में एकत्र हो गए। कहने का मतलब है प्रकाश संश्लेषण जो होता है वो लाल और नीले प्रकाश क्षेत्र के अंदर ज़्यादा हो रहा है, वहीं से ऑक्सीजन फिर ज़्यादा निकल रही है, इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो एरोबिक बैक्टीरिया होते हैं वो वहाँ पर ज़्यादा एकत्रित हो रहे हैं। इसी तरह से उन्होंने प्रकाश संश्लेषण का फर्स्ट एक्शन स्पेक्ट्रम दिया था। अंडरलाइन कर लेना अगर आपसे पूछे कि प्रकाश संश्लेषण का, Photosynthesis का पहला एक्शन स्पेक्ट्रम किन्होंने दिया, तो याद रखना टी डब्ल्यू एंजलमैन ने दिया था, जो मोटे तौर पर किसके इक्वल होता है, क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी के जो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम है उसके इक्वल सा ये होता है, जो कि हम लोग आगे देखने वाले हैं। ठीक है, अब यहां तक चलते चलते हम लोगों को क्या क्या बातें पता चल गई। हम लोगों को पता चल गई कि भैया पौधे CO2 और पानी से प्रकाश की उपस्थिति के अंदर क्लोरोफिल के अंदर क्या बनाते हैं, कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं। और उन्होंने इसका जनरल समीकरण भी दे दिया कि CO2 जो होता है वो H2 के साथ में लाइट की प्रेजेंस के अंदर कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मेशन करता है। ये कार्बोहाइड्रेट का जनरल फॉर्मूला होता है, यहाँ पर N आएगा। ठीक है, अगर N की वैल्यू 6 हो जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है ये क्या बन जाएगा, ग्लूकोज बन जाएगा, जो कि आगे हमको बता रखा है। इतनी बातें क्लियर होगी, ओके। उसके बाद आते हैं साइंटिस्ट जिनका नाम है, याद रखना, कॉर्नेलियस वैन नील। काफ़ी अच्छा सा इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, काफ़ी अच्छा एक्सपेरिमेंट किया। एक्चुअली ये माइक्रोबायोलॉजिस्ट है। कैसे हैं ये? माइक्रोबायोलॉजिस्ट है कॉर्नेलियस वैन नील। इन्होंने बताया था कि निकलने वाली जो ऑक्सीजन है वो H2O यानी पानी से निकल रही है, ना कि CO2 से निकल रही है। ये माइक्रोबायोलॉजिस्ट वैज्ञानिक क्या कर रहे थे, इन्होंने अपना जो एक्सपेरिमेंट था वो पर्पल और ग्रीन बैक्टीरिया के ऊपर किया था। अब आपको मैं बता दूं, पर्पल और ग्रीन बैक्टीरिया जो होते हैं वो H2O का यूज़ नहीं करते, वो H2S का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? वो H2S का यूज करते हैं। जहां पर ऑक्सीजन निकल रही होती है प्लांट्स के अंदर, उस जगह ऑक्सीजन नहीं निकल के उन्होंने देखा कि वहां पर सल्फर निकल रही है। तो इन्होंने आइडिया लगाया कि जो पर्पल बैक्टीरिया और जो ग्रीन बैक्टीरिया होते हैं, इनके अंदर जहां पर सल्फर निकल रही है, ऑब्वियस सी बात है ये H2S का जो सल्फर है वही निकल रहा है। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि जो H2O photosynthetic reaction में यूज हो रहा है उसी का ऑक्सीजन ऑक्सीजन के फॉर्म में, यानी H2O का जो O है, ऑक्सीजन है, वो ऑक्सीजन गैस के फॉर्म में रिलीज हो रहा है। <clears throat> ठीक है, ध्यान से पढ़ना, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लाइन है ताकि आप लोग उसको समझ पाओ। उन्होंने बताया कि प्रकाश संश्लेषण एक प्रकाश आधारित प्र, प्रतिक्रिया है, यानी कि ये कंप्लीटली लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन है, जिसमें ऑक्सीकरणीय यौगिक, अब देखो ध्यान से समझना इस लाइन को, पहले मैं रीड करता हूं फिर आपको मैं समझाता हूं। ऑक्सीकरणीय यौगिक से प्राप्त हाइड्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड को अपचयित करके कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं। क्लियर हो गया? ओके, अब मैं यहां पर इसको समझा रहा हूं, ध्यान से देखना। ऑक्सीकरणीय यौगिक होता है H2O, क्योंकि H2O का क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है। क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है। ये ऑक्सीकृत होकर क्या देगा हमको? हाइड्रोजन देता है। और ये हाइड्रोजन किसका अपचयन करेंगे? CO2 का अपचयन करते हैं और क्या बनाते हैं? कार्बोहाइड्रेट, यानी कि C6H12O6। अब लाइन को फिर से पढ़ते हैं। ऑक्सीकरणीय यौगिक यानी कि H2O से प्राप्त हाइड्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयित करके कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं। अब पता चल गया, क्लियर हो गया? ओके, इन्होंने तो अपने एक्सपेरिमेंट के अंदर H2O की जगह यूज किया था H2A। अब A कुछ भी हो सकता है, अगर ये पर्पल या फिर ग्रीन बैक्टीरिया होगा तो A S हो जाएगा, अगर ये प्लांट्स की बात करेगा तो ये ऑक्सीजन हो जाएगा। ठीक है, ध्यान से देखना, अगर ये ऑक्सीजन है यानी कि ये प्लांट्स की बात करेगा तो A की जगह यहाँ पे क्या आ जाएगा? ऑक्सीजन आ जाएगा। अगर ये बैक्टीरिया की बात करेगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? सल्फर आ जाएगा। ठीक है, अब समझ में आ गया? ओके, तो हरे पौधों में H2O क्या है? हाइड्रोजन दाता है, और ये ऑक्सीकृत होकर क्या देगा? ऑक्सीजन गैस देता है। लेकिन कुछ जीव फोटो संश्लेषण के दौरान ऑक्सीजन मुक्त नहीं करते हैं। कौन से जीव? ये जो ग्रीन बैक्टीरिया है, पर्पल बैक्टीरिया है, इनकी बात कर रहे हैं। जबकि ये H2S यानी जो बैंगनी या फिर ग्रीन बैक्टीरिया होती हैं, H2S का यूज करते हैं, और H2S क्या करता है? हाइड्रोजन को डोनेट करता है, जिससे क्या बनता है? ऑक्सी, जिससे यह ऑक्सीकृत होकर सल्फर या फिर सल्फेट बनाता है, ना कि ऑक्सीजन, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन यूज नहीं होता है। तो अब हमको पता चल गया जो ऑक्सीजन निकल रहा था वो वो CO2 से नहीं निकल रहा है, वो कहाँ से निकल रहा है? वो H2O से निकल रहा है। तो यहाँ पर उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि हरे पौधे द्वारा निकाली गई ऑक्सीजन H2O से आती है, न कि कार्बन डाइऑक्साइड से। ठीक है, और बाद के अंदर इसको कंप्लीटली प्रमाणित किया गया था रेडियो आइसोटॉप टेक्निक के द्वारा, जिन्होंने H2O का जो ऑक्सीजन था वो O18 वाला यूज किया था और निकलने वाला ऑक्सीजन भी O18 वाला ही निकला था। तब हमको ये कंप्लीटली पता चल गया कि भैया जो निकलने वाला ऑक्सीजन है वो जल से निकलता है, ना कि कार्बन डाइऑक्साइड से निकलता है। तो कंप्लीट इक्वेशन की बात करें तो यहाँ पर एक चीज़ और लिख लेना, क्लोरोफिल ठीक है, सनलाइट के प्रेजेंस में क्लोरोफिल के अंदर ये रिएक्शन होती है, ग्लूकोज बन रहा है, सिक्स एच टू रिलीज हो रहा है और सिक्स ओ टू यहाँ से निकल रहा है। ठीक है, तो ये कौन सी टेक्निक के द्वारा सिद्ध हुआ? रेडियो आइसोटॉप टेक्निक के द्वारा ये सिद्ध हो गया है। इतनी बातें क्लियर हो गई। ओके, अब बात करते हैं फोटोसिंथेसिस कहाँ संपन्न होता है। ठीक है, ध्यान से देखना। आठवें चैप्टर के अंदर हम लोगों ने नॉर्मली सीख लिया था कि जो फोटोसिंथेसिस होता है वो हरी पत्ती के अंदर या आप कह सकते हो कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर ये होता है। उसके बाद प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है वो हरी पत्तियों में तो संपादित होती होती है, लेकिन जरूरी नहीं है लीफ के अंदर ही हो, प्लांट का वो जितना भी ग्रीन पार्ट या हरा भाग होता है उसके अंदर फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन होती है, चाहे वो रूट भी हो सकती है, क्योंकि जो एक्वेटिक प्लांट होते हैं उनकी रूट जो ग्रीन पार्ट होता है वहाँ पर फोटोसिंथेसिस होता है, स्टेम करता है, ठीक है, लीफ कर सकती है। तो जितना भी ग्रीन पार्ट होता है प्लांट का वो सभी का सभी प्रकाश संश्लेषण करता है। आपने पिछली इकाई के अंदर लास्ट यूनिट के अंदर पढ़ा होगा कि पत्तियों के अंदर जो मीजोफिल सेल होती है जिसमें क्लोरोप्लास्ट की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, क्लोरोप्लास्ट की मात्रा सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती है? Mesophyll cell. उन सेल की जो सेल वॉल होती है, मेसोफिल सेल की जो कोशिका भित्ति होती है, वहां पर एक सीक्वेंस के अंदर क्लोरोप्लास्ट लगे होते हैं। तो यहाँ पे लिखा है सामान्यतः क्लोरोप्लास्ट मेसोफिल कोशिका की भित्ति के साथ पंक्तिबद्ध होता है। क्यों होता है? ताकि उसको एक ऑप्टिमम मात्रा में प्रकाश मिल सके। ठीक है, ऑप्टिमम मात्रा के अंदर लाइट उसके ऊपर आपतित हो सके। इतनी बात क्लियर हो गई। ओके, यहां पर हमको एक क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रक्चर दे रखी है, तो मैं सारे स्ट्रक्चर आप लोगों को समझाता हूं। देखो ये बाइलेयर स्ट्रक्चर होती है, आउटर जो लेयर होती है, फिर आता है इनर लेयर। ठीक है, और इसके अंदर दो चीजें होती है, एक तो जो मैट्रिक्स वाला पार्ट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? स्ट्रोमा बोलते हैं। ये क्या बोलते हैं? स्ट्रोमा, स्ट्रोमा। ठीक है, और इसके अंदर जो चकते, जो स्टॉक हमको नजर आ रहे हैं, जो सिक्के जैसी संरचना हमको नजर आ रहे हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ग्रेना बोलते हैं। और सिंगल को हम लोग क्या बोलते हैं? ग्रेनम थाइलेकोइड बोलते हैं। सिंगल को हम लोग क्या बोलते हैं? Granum thylakoid. दो ग्रेना को जोड़ने का काम जो कर रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? स्ट्रोमा लेमिला। यहां पर लिख लेना इंग्लिश में स्ट्रोमा लेमिला करते हैं। इसके अंदर सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम प्रेजेंट होती है। ठीक है, स्टार्च की कणिका प्रेजेंट होती है, लिपिड ड्रॉप्स यहाँ पे देखने को मिलता है। इसके अंदर naked double stranded circular DNA present होता है, इसके अंदर खुद का एमआरएनए होता है। ओके, ये सारी चीजें हम लोगों को पता होनी चाहिए। इसके साथ साथ याद रखना, मान लो ये एक थाइलाकोइड है, इसके अंदर फोटोसिस्टम फर्स्ट और फोटोसिस्टम सेकंड दोनों प्रेजेंट होते हैं, जबकि इस स्ट्रोमा लेमिला के अंदर ओनली फोटोसिस्टम फर्स्ट ही प्रेजेंट होता है, जो कि हम लोग आगे बात कर लेंगे। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट की संरचना के बारे में। अगर हमने पढ़ा था लास्ट लेक्चर के अंदर या अभी हम लोगों ने देखा कि जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो एक झिल्ली तंत्र होता है जिसमें तीन चीजें होती है। क्या? एक तो ग्रेना, स्ट्रोमा लेमेला यानी दो ग्रेनम को जोड़ने का काम करता है, और थर्ड होता है स्ट्रोमा जिसको हम लोग मैट्रिक्स बोलते हैं। क्लोरोप्लास्ट के अंदर सुस्पष्ट श्रम विभाजन होता है। अच्छा, इसका मतलब क्या होता है सुस्पष्ट श्रम विभाजन का? ध्यान से देखना, इसने अपने काम को अलग अलग पार्ट के अंदर डिवाइड कर रखा है। जैसे कि जब लाइट मिलती है तब इसके अंदर लाइट रिएक्शन हो जाती है। लाइट रिएक्शन होने के तुरंत बाद ही स्पॉन्टेनियस, आपको पता है, साथ साथ चलने वाली रिएक्शन होती है, उसके बाद चलती है लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन जिसको हम लोग डार्क रिएक्शन बोलते हैं, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट लाइट रिएक्शन से बनेगा उसका यूटिलाइजेशन कर लिया जाता है डार्क रिएक्शन के अंदर, जिससे ग्लूकोज का निर्माण करते हैं। तो इन्होंने अपने काम को एक स्टेप्स के अंदर डिवाइड करके रखा है। ओके, अब झिल्ली तंत्र जो होता है वो प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण करता है और एटीपी और एनएडीपीएच का संश्लेषण ये करते हैं। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया था प्रकाश प्रकाश अभिक्रिया यानी लाइट रिएक्शन, एक होती है अप्रकाश अभिक्रिया जिसको हम लोग डार्क रिएक्शन बोलते हैं। तो लाइट रिएक्शन के अंदर एक्चुअली होता क्या है, ध्यान से समझना। स्ट्रोमा के अंदर एंजाइमेटिक प्रोसेस होती है जो CO2 से शर्करा का संश्लेषण करती है। तो यहां से यहां तक जो बाद में स्टार्च में परिवर्तित हो जाता है यहां तक, तो यहां से यहां तक का जो पैरा इन्होंने दिया है, जो लाइन उन्होंने बताई है, वो बताई है डार्क रिएक्शन के रिगार्डिंग। ठीक है, और लाइट रिएक्शन के रिगार्डिंग क्या होता है, ये वाला इन्होंने बताया है, जिसके अंदर झिल्ली तंत्र प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण करता है और एटीपी और एनएडीपीएच का संश्लेषण करता है। इसके साथ साथ आप ये भी नोट कर लेना, एटीपी एनएडीपीएच साथ में ऑक्सीजन, क्योंकि लाइट रिएक्शन के अंदर ऑक्सीजन भी रिलीज होती है। ओके, क्लियर हो गया इतना। और आपको पता है जो डार्क रिएक्शन होती है वो एटीपी और एनएडीपीएच जो लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट होते हैं उनके ऊपर डिपेंड होती है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं Photosynthesis के अंदर कितने वर्णक भाग लेते हैं। तो पहले बात करेंगे इन वर्णक के कलर्स की। तो इनका कलर का पता कैसे चला, याद रखना, इन पर्ण वर्णकों को पेपर क्रोमेटोग्राफी के द्वारा अलग कर सकते हैं, यानी इसके द्वारा हमको इनका कलर पता चला। जैसे क्लोरोफिल ए की बात करता हूँ तो इसका कलर हमको क्रोमेटोग्राफी से, क्रोमेटोग्राफी के अंदर देखने को मिलता है चमकीला अथवा नीला हरा। क्लोरोफिल बी की बात करें तो वो होता है पीला हरा, जेंथोफिल की बात करें तो वो होता है पीला, और कैरोटिनॉइड की बात करें तो वो होता है पीले से नारंगी पीले। ये आपको डायरेक्टली याद रखना है, अच्छे से याद रख लेना इसको। ओके, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं पिगमेंट्स के अंदर। तो जरूरी नहीं है, या मैं ऐसा बोलूं कि हम लोग जो सोचते हैं कि पिगमेंट्स का काम भाई बस, बस केवल और केवल कलर प्रोवाइड करवाना है, लेकिन ये गलत है। सिर्फ यही काम नहीं होता इनका, ये क्या करता है, एक फिक्स वेवलेंथ की लाइट को ऑब्जर्व करने का भी काम करता है। तो वर्णक वे पदार्थ है जिसमें प्रकाश की विशिष्ट तरंग दैर्ध्यों को अवशोषित करने की क्षमता होती है। देखो कलर प्रोवाइड करवाता है ये तो है, इसके साथ साथ इसका एक काम और भी होता है, ये एक फिक्स वेवलेंथ के लाइट को ऑब्जर्व करता है। याद रखना, फिक्स वेवलेंथ के लाइट को ऑब्जर्व करने का भी ये काम करता है। अब बात करते हैं क्लोरोफिल ए जो होता है, क्लोरोफिल ए वर्णक को ग्राफ में विभिन्न तरंग दैर्ध्यों में प्रकाश अवशोषण का अध्ययन करें। अब देखो क्लोरोफिल ए का फर्स्ट में इसको ने दे रखा है क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल बी और कैरोटिनॉइड। तो क्लोरोफिल ए ये वाला नहीं है, क्लोरोफिल ए ये वाला है, ठीक है, इन्होंने ये मार्क सही नहीं कर रखा। तो क्लोरोफिल ए अगर मैं इधर इसकी बात करूँ तो यहाँ से आपको पता है ये विजुअल लाइट को ही ऑब्जर्व करता है, ठीक है, विबग्योर जिसको हम लोग बोलते हैं। तो यहाँ पर आते आते याद रखना, अगर मैं यहाँ पे बताऊँ तो ये तो होता है ब्लू कलर की लाइट की जो वेवलेंथ होती है, और इधर मैं बताता हूँ ये आता है रेड लाइट की, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे क्लोरोफिल ए जो होता है या क्लोरोफिल बी जो होता है वो ब्लू और रेड लाइट की वेवलेंथ होती है उनको ज़्यादा ऑब्जर्व करता है। ज़्यादा ऑब्जर्व करेगा तो याद रखना, देखो फोटोसिंथेसिस की रेट होती है वो यहीं पर हमको ज़्यादा नज़र आती है। तो क्लोरोफिल ए का स्पेक्ट्रम की बात करें तो याद रखना जहां पर ब्लू और रेड कलर की लाइट इनको मिलती है वहां पर फोटो, फोटोसिंथेटिक की जो रेट होती है वो भी मैक्सिमम हमको देखने को मिलती है। तो चलिए रीडिंग लगाते हैं, सारे क्वेश्चंस के आंसर हम लोग इसके अंदर देखते हैं। प्रकाश के दृश्य स्पेक्ट्रम यानी कि जो विजुअल स्पेक्ट्रम होती है उसके तरंग दैर्ध्य जिसको हम लोग विबग्योर बोलते हैं, ठीक है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, इससे आप परिचित होंगे। <clears throat> तो ये तो कुछ खास है नहीं इसके अंदर, दे, देखते हैं, इसको भी रीड आउट करते हैं। फर्स्ट के अंदर जैसे हमने देखा था किस तरंग दैर्ध्य पर क्लोरोफिल ए अधिकतम अवशोषण करेगा, तो याद रखना ब्लू एंड रेड लिख लेना यहाँ पर। ओके, क्लियर सी बात होगी इतनी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं आ, उन तरंग दैर्ध्य को दिखाया गया है यानी सेकंड वाले के अंदर जहां पर पादप में अधिकतम प्रकाश संश्लेषण होता है। तो प्रकाश संश्लेषण भी कहां पर ज्यादा होता है, ब्लू एंड रेड लाइट की जो वेवलेंथ गिर रही है वहां पर फोटोसिंथेसिस मैक्सिमम है। तो तरंग दैर्ध्य क्लोरोफिल ए अर्थात नीला व लाल क्षेत्र में अवशोषण करता है। देखना यहाँ पे भी देखो लिखा हुआ है ब्लू और रेड कलर का जो क्षेत्र होता है वहां पर अब्जॉर्प्शन ज्यादा होता है। अगर अब्जॉर्प्शन ज्यादा होता है तो उस क्षेत्र के अंदर प्रकाश संश्लेषण के रेट भी क्या होती है, मैक्सिमम होती है। तो हम ये कह सकते हैं कि क्लोरोफिल ए प्रकाश संश्लेषण के लिए एक प्रमुख वर्णक होता है। आपको पता है यूनिवर्सल पिगमेंट होता है क्लोरोफिल ए, क्या है, यूनिवर्सल पिगमेंट ये होता है, ठीक है। तो क्लोरोफिल ए के अवशोषण स्पेक्ट्रम तथा प्रकाश संश्लेषण के क्रियात्मक स्पेक्ट्रम के बीच पूर्णतः परस्पर व्यापन है, यानी कि इसके अंदर हम लोगों ने थर्ड जो ग्राफ हम लोगों ने देखा था उसके अंदर ये दोनों चीजें दे रखी है। ये ग्राफ एक साथ यह बता रहे हैं कि अधिकतम प्रकाश संश्लेषण नीले और लाल क्षेत्र में संपन्न होते हैं। काफी देर से मैं आप लोगों को यही बता रहा हूं, ब्लू और रेड कलर की जो वेवलेंथ होती है उसको ज्यादा अब्जॉर्ब करते हैं। ऑब्वियस सी बात है, अगर लाइट ज्यादा अब्जॉर्ब होगी तो प्रकाश संश्लेषण भी ज्यादा होता है। कुछ प्रकाश संश्लेषण स्पेक्ट्रम की अन्य तरंग दैर्ध्यों पर भी संपन्न होता है, ठीक है। वो कौन सा, ध्यान से देखना। जैसे हमको पता है क्लोरोफिल ए क्या है, प्रकाश संश्लेषण को अवशोषित करने वाला मुख्य वर्णक होता है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ और इसके अंदर एसेसरी पिगमेंट होते हैं। जैसे कि मैं बताऊं क्लोरोफिल बी, जेंथोफिल और कैरोटीनॉइड, ये भी प्रकाश को अवशोषित करते हैं, प्रकाश को अब्जॉर्ब करते हैं। साथ में लाइट को अब्जॉर्ब करने के बाद उसको ये ट्रांसफर करते हैं, स्थानांतरित करते हैं। तो इनका काम क्या हो गया, ये प्रकाश को अवशोषित करते हैं तथा अवशोषित ऊर्जा को क्लोरोफिल ए में स्थानांतरित कर देते हैं, यानी ट्रांसफर करने का ये काम करते हैं। साथ में आपको पता होगा ये जो एसेसरी पिगमेंट होते हैं वो एंटीना का निर्माण करते हैं, ठीक है। किसका निर्माण करते हैं, ये एंटीना का निर्माण करते हैं। वास्तव में ये वर्णक न केवल प्रकाश को प्रेरित करने वाली उपयोगी तरंगदैर्ध्य के क्षेत्र को बढ़ाते हैं, बल्कि ये क्लोरोफिल ए को फोटो ऑक्सीडेशन से भी बचाते हैं। तो एसेसरी पिगमेंट की बात करें या एंटीना की बात करें तो इसका ये काम भी होता है, ये फोटो ऑक्सीडेशन से भी बचाता है क्लोरोफिल ए को, क्योंकि डायरेक्ट लाइट के कॉन्टेक्ट में नहीं रहेगा ये, पहले एसेसरी पिगमेंट से लाइट कॉन्टेक्ट, लाइट टकरा के फिर इनके पास आनी है। अब बात करते हैं प्रकाश अभिक्रिया क्या है, लाइट रिएक्शन एक्चुअली है क्या। तो प्रकाश अभिक्रिया जिसको हम लोग लाइट केमिकल फेज भी बोलते हैं, यानी कि फोटो, सॉरी, जिसको हम लोग फोटो केमिकल फेज भी बोलते हैं, प्रकाश का अवशोषण होता है, इसमें जल टूटता है, ऑक्सीजन बाहर रिलीज होती है और उच्च ऊर्जा वाले जो माध्यम होते हैं जैसे कि एटीपी और एनएडीपीएच, इनका निर्माण होता है। तो लाइट रिएक्शन में ये सारी चीज़ें हमको देखनी होती है। अब इसके अंदर दो कॉम्प्लेक्स हमको पढ़ना होता है, एक तो फोटो सिस्टम फर्स्ट और एक आता है फोटो सिस्टम सेकंड। दो कॉम्प्लेक्स होते हैं, फोटो सिस्टम फर्स्ट और फोटो सिस्टम सेकंड। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, फोटो सिस्टम जो होते हैं वो मोस्टली तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है। पहला तो याद रखना, ये हमको जो नज़र आ रहा है ध्यान से देखना, इसमें तीन चीज़ें आती है। क्या क्या फोटो सिस्टम के अंदर क्या क्या तीन चीज़ें आती है? पहला तो आता है लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, दूसरा आता है प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर और थर्ड आता है एंजाइम्स। तीन चीज़ें आती है इसके अंदर, ठीक है। लाइट लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स आ गया, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर आ गया, जिसके अंदर आपको पता है आगे क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करेंगे जिसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन बोलते हैं, और साथ में हमको चाहिए इसके अंदर बहुत सारे एंजाइम्स, ठीक है। तो तीन चीज़ें की यहाँ पर रिक्वायरमेंट होती है। ओके, तो हम लोग फिर से इसको रीडिंग लगाते हैं। तो यह वर्णक दो स्पष्ट प्रकाश रसायन यानी कि लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, जिसको हम लोग फोटोसिस्टम फर्स्ट और सेकंड कहते हैं, इसके अंदर इसको डिवाइड कर रखा है। अब फर्स्ट और सेकंड क्यों बोल रखा है, ये इनकी खोज के अनुसार बोल रखा है, यानी फर्स्ट की खोज पहले हो गई थी और सेकंड की खोज बाद में हुई थी, ना कि प्रकाश अभिक्रिया के दौरान इनके काम को लेकर। काम को लेकर नहीं बोल रखा फर्स्ट और सेकंड, इनकी खोज को लेकर बोला है। फोटोसिस्टम फर्स्ट की खोज पहले हो गई थी और सेकंड की खोज बाद में हुई थी। लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स यानी प्रोटीन से आबद्ध हजारों वर्णक, जैसे जो एसेसरी वर्णक होते हैं उनकी बात कर रहा है। एसेसरी वर्णक के अंदर क्या क्या आते हैं, क्लोरोफिल बी है, कैरोटीनॉइड है और जेंथोफिल है। यानी कि याद रखना इसके अंदर क्लोरोफिल ए नहीं है, इसमें लिखा है बाकायदा सिवाय क्लोरोफिल ए के अणु के, यानी क्लोरोफिल ए नहीं है इसके अंदर। तो किसका निर्माण करता है ये, L S C light harvesting complex का, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंटीना बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, एंटीना बोलते हैं। इतनी बात क्लियर होगी। ओके, तो रिएक्शन सेंटर जो होता है, रिएक्शन सेंटर जो होता है उसके अंदर तो ओनली क्या प्रेजेंट होता है, क्लोरोफिल ए ही प्रेजेंट होता है। रिएक्शन सेंटर में क्या होता है, क्लोरोफिल ए ही प्रेजेंट होता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना इस चीज को। क्लियर है। ये वर्णक विभिन्न तरंगदैर्ध्य के प्रकाश को अवशोषित कर प्रकाश संश्लेषण को अधिक दक्ष बनाते हैं। क्लोरोफिल ए का एक अकेला अणु, देखो मैंने कहा ना रिएक्शन सेंटर के अंदर केवल और केवल क्लोरोफिल ए का अकेला अणु होता है, क्लोरोफिल ए ही प्रेजेंट होता है, इसके अलावा कोई भी पिगमेंट यहाँ पर नहीं होता है। दोनों फोटो सिस्टम में प्रतिक्रिया केंद्र पृथक होते हैं। प्रतिक्रिया केंद्र का मतलब जो रिएक्शन सेंटर होता है वो अलग अलग होता है। जैसे कि अगर मैं फोटो सिस्टम फर्स्ट की बात करूँ तो इसका जो रिएक्शन सेंटर होता है वो 680 नैनोमीटर से अधिक लाइट को ऑब्जॉर्ब करता है, यानी कि इसको हम लोग बोलते हैं पी सेवेंटी, अधिक लाइट को ऑब्जॉर्ब करता है। वही अगर बात करूँ फोटो सिस्टम सेकंड जो होता है वो 680 नैनोमीटर से कम लाइट को ऑब्जॉर्ब करता है, इसको हम लोग बोलते हैं पी छह सौ अस्सी। दोनों पॉइंट क्लियर हो गए होंगे, काफ़ी इजी है, समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे लिखा है फोटोसिस्टम फर्स्ट में अभिक्रिया के अंदर क्लोरोफिल ए का अवशोषण शीर्ष 700 नैनोमीटर होता है, यानी कहने का मतलब 680 से ज़्यादा, इसको हम लोग बोलते हैं पी सेवेंटी। वही अगर बात करें फोटोसिस्टम सेकंड के अंदर जो अब्जॉर्प्शन शीर्ष होता है वो 680 नैनोमीटर पर होता है या इससे कम होता है, उसको हम लोग बोलते हैं पी सिक्स एट्टी कहते हैं। दोनों पॉइंट क्लियर हो गए अच्छे से, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पर जेड स्कीम की बात करते हैं। ओके, तो इलेक्ट्रॉन का परिवहन किस तरह से होता है, तो सबसे पहले फोटोसिस्टम सेकंड, तो जेड स्कीम यहाँ से स्टार्ट हो गया, ध्यान से समझना। फोटोसिस्टम सेकंड में रिएक्शन सेंटर के अंदर मौजूद क्लोरोफिल ए, आपको पता है 680 नैनोमीटर से कम लाइट की, आ, कम वेवलेंथ की लाइट ऑब्जर्व करेगा, नैनोमीटर वाले लाल प्रकाश को अवशोषित करता है। इन्होंने क्या किया, लाइट को ऑब्जर्व कर लिया। अब जिसमें से इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होकर परमाणु नाभिक से दूर चले जाते हैं, कहाँ पे गए, लाइट को ऑब्जर्व किया, वहां से इलेक्ट्रॉन इमिट हुए, इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुए, और इलेक्ट्रॉन किसके पास जाता है, याद रखना एक इलेक्ट्रॉन ग्राही के पास जाता है। इलेक्ट्रॉन ग्राही का मतलब यहां से इलेक्ट्रॉन निकल के प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास जाता है। अब फोटोसिस्टम सेकंड का प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर क्या होता है, याद रखना फियोफाइटिन। क्या होता है, फियोफाइटिन, इंपॉर्टेंट है याद रखना, ठीक है। फियोफाइटिन ले लेगा। अब फियोफाइटिन के बाद में ये इलेक्ट्रॉन कहाँ पे जाते हैं, cytochrome B six, cytochrome F के पास जाते हैं, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। यहाँ पर सिस्टम नहीं है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन लिखना यहाँ पर, ठीक है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन बोलते हैं इसको, चेन, जिसके अंदर साइटोक्रोम्स वगैरह आते हैं, साइटोक्रोम्स वगैरह यानी cytochrome B six, cytochrome F आते हैं, ठीक है, प्लास्टोक्विनोन आते हैं, इनके अंदर ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होते हैं, पहुंचा दिए जाते हैं। अब इलेक्ट्रॉन की यह गतिविधि कैसी होती है, डाउन हिल, इंपॉर्टेंट है। जेड स्कीम के अंदर इलेक्ट्रॉन की जो गतिविधि होती है वो किस तरह की होती है, याद रखना डाउन हिल प्रक्रम की होती है, ठीक है, जो अपचय विभव मापन, जिसको हम लोग रेडॉक्स पोटेंशियल स्केल के रूप में देखते हैं। अब यह जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन यानी कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन जिसका मैंने आपको जिक्र किया था, जैसे कि प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, फियोफाइटिन जैसे इलेक्ट्रॉन लेगा, ये किसको ट्रांसफर करेगा, प्लास्टोक्विनोन को। प्लास्टोक्विनोन किसको देगा, साइटोक्रोम B six, cytochrome B six electron कहाँ पे जाएगा? साइटोक्रोम एफ। साइटोक्रोम एफ से कहाँ पे जाएगा? प्लास्टोसाइनिन। प्लास्टोसाइनिन से जाता है फोटोसिस्टम फर्स्ट के पास। तो ये जो चेन बन रही है इसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन बोल रहे हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन बोल रहे हैं। जब उनका उपयोग नहीं होता बल्कि इन्हें फोटोसिस्टम फर्स्ट में के वर्णकों को दे दिया जाता है। देखो इस लाइन का मतलब क्या होता है, जब इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला में इलेक्ट्रॉन गुजरते हैं तो इनका उपयोग नहीं होता, यानी इस चेन के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं इनका यूटिलाइज यहाँ पे चेन में नहीं होता है। ये इलेक्ट्रॉन किसको ट्रांसफर कर दिए जाते हैं? फोटोसिस्टम फर्स्ट को दे दिया जाता है। ठीक है, तो फोटोसिस्टम फर्स्ट के वर्णकों को इलेक्ट्रॉन ये दे दिया जाता है। इसके साथ ही साथ फोटोसिस्टम फर्स्ट का अभिक्रिया केंद्र यानी जो रिएक्शन सेंटर होता है वो भी इलेक्ट्रॉन की लाल लाइट को ऑब्जर्व करता है, लेकिन ये 680 से ज़्यादा वेवलेंथ की लाइट को ऑब्जर्व करता है। ओके, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, ऑब्वियस सी बात है। अब कहाँ जाएंगे? फोटोसिस्टम फर्स्ट के प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास जाएंगे। देखिए मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, देखो लाइट जैसी आएगी दोनों के ऊपर आएगी क्योंकि ये तो सेम है, ठीक है, दोनों पे पेनिट्रेट होती है लाइट। जैसे ही फोटोसिस्टम फर्स्ट के एलएससी यानी कि लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स के ऊपर लाइट पड़ती है तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन इमिट होते हैं, यहाँ से इलेक्ट्रॉन एक्साइट होते हैं। इलेक्ट्रॉन को लेता है इलेक्ट्रॉन प्राइमरी एक्सेप्टर यानी ग्राही लेगा जिसका नाम है फियोफाइटिन। इसके बाद जाता है इलेक्ट्रॉन परिवहन चेन के अंदर जिसमें कौन कौन आता है? प्लास्टोक्विनोन, ठीक है, cytochrome B six, cytochrome F, plastocyanin के पास जाता है। उसके बाद ये इलेक्ट्रॉन कहाँ पे जाता है? याद रखना ये जाता है फोटोसिस्टम फर्स्ट के पास। इलेक्ट्रॉन कहाँ पे जाता है? फोटोसिस्टम फर्स्ट के पास। अब फोटोसिस्टम फर्स्ट के पास जाने के बाद इलेक्ट्रॉन जाता है इसके प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास जिसका नाम क्या होता है? F E S. Photosystem first का प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होता है एफ ई एस। उसके बाद इलेक्ट्रॉन जाता है फेरोडॉक्सिन के पास, एफ डी, और फेरोडॉक्सिन के पास से जाता है इलेक्ट्रॉन कहाँ पर? N A D P reductase enzymes के पास जाता है। ओके, जैसे कि जैसे कि यहाँ पर इन्होंने दिखा भी रखा है। चलो रीड आउट करते हैं। और यह अन्य ग्राही अणु में जिसका रिडक्शन विभव अधिक होता है उसको ट्रांसफर कर देते हैं, यानी किसको ट्रांसफर करेंगे? Primary electron acceptor. तो फोटोसिस्टम फर्स्ट का प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर क्या होता है? एफ ई एस यानी कि फेरस सल्फेट प्रोटीन होती है। ये इलेक्ट्रॉन पुनः अधोगामी गति करते हैं, डाउन हिल मूवमेंट करता है, परंतु इस बार वे ऊर्जा से प्रचुर किसको देते हैं? एन ए डी पी पॉजिटिव अणु की ओर जाते हैं। कहाँ पे जाते हैं? N A D P positive. देखो यहाँ पे लिख रखा है ना N A D P positive. Electron को N A D P positive लेंगे, देखो यहाँ पे लिख रखा है, ये इलेक्ट्रॉन्स N A D P positive को क्या कर देते हैं? रिड्यूस कर देते हैं, रिड्यूस रिड्यूस कर देते हैं और क्या बनाते हैं? एन ए डी पी एच का निर्माण करते हैं। इसको दो तरह से लिख सकते हैं हम लोग, N A D P H positive plus H plus, या फिर एन ए डी पी एच भी हम लोग इसको लिख सकते हैं।
इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण की यह सारी योजना फोटोसिस्टम सेकंड से स्टार्ट होती है और शिखरों परिग्राही की ओर फिर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन से होते हुए फोटोसिस्टम फर्स्ट तक आता है, फिर इलेक्ट्रॉन वहाँ से उत्तेजित होता है, फिर अन्य ग्राही को स्थानांतरित होता है, फिर अधोगामी होकर एनएडीपी पॉजिटिव को अपचयित करता है और क्या बनाता है, एनएडीपीएच का निर्माण करता है। क्लियर हो गया? तो मैं पूरी जेड स्कीम फिर से बता रहा हूँ आपको, ध्यान से देखना। लाइट फोटोसिस्टम सेकंड के एलएससी के ऊपर पड़ती है, तो जैसे एलएससी के ऊपर लाइट आती है तो वहाँ से इलेक्ट्रॉन इमिट होते हैं, इलेक्ट्रॉन एक्साइट होते हैं और इलेक्ट्रॉन जाके जो फोटोसिस्टम सेकंड के प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर को ट्रांसफर हो जाते हैं। तो फोटोसिस्टम सेकंड का प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर क्या होता है, फियोफाइटिन होता है। उसके बाद वहां से इलेक्ट्रॉन किसके पास जाता है, plastoquinone, then cytochrome B six, then cytochrome F, उसके बाद प्लास्टोसाइनोन के पास जाते हैं। प्लास्टोसाइनिन से इलेक्ट्रॉन कहाँ पे जाता है, फोटोसिस्टम फर्स्ट को ट्रांसफर हो जाते हैं। अब फोटोसिस्टम फर्स्ट के प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर इसको एक्सेप्ट करते हैं जिसका नाम है एफ ई एस। उसके बाद इलेक्ट्रॉन जाता है फेरोडॉक्सिन के पास और फेरोडॉक्सिन जो होता है वो इस इलेक्ट्रॉन को एनएडीपी पॉजिटिव को देता है, जिससे एनएडीपी पॉजिटिव अपचयित हो जाता है और एनएडीपीएच का निर्माण करता है। तो ये जेड आकार की बनती है, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं जेड स्कीम, हम लोग इसको बोलते हैं। बोले पॉइंट क्लियर हो गया, ठीक है। अब ध्यान से देखना, जो इलेक्ट्रॉन फोटोसिस्टम सेकंड से एक्साइट हो रहे थे, तो आप दिमाग लगाओ, इससे तो फोटोसिस्टम सेकंड के पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी, तो इसकी भरपाई भी तो करनी होती है, इनको इलेक्ट्रॉन देना भी तो पड़ेगा। तो ये जो इलेक्ट्रॉन होता है फोटोसिस्टम सेकंड को फिर आता है कहाँ से, वाटर के टूटने से, तो फिर आता है जल का अपघटन। तो आप पूछोगे कि फोटोसिस्टम सेकंड कैसे इलेक्ट्रॉन की आपूर्ति निरंतर करता है? वे इलेक्ट्रॉन्स जो फोटोसिस्टम सेकंड से निकलते हैं उनकी जगह निश्चित ही दूसरे को लेनी चाहिए, बिल्कुल लेनी चाहिए। और ये कौन लेता है, जल का टूटने से जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं वो लेते हैं। तो यहाँ पर आता है जल का विघटन। तो जल का जो टूटना होता है वो किससे संबंधित है, याद रखना, फोटोसिस्टम सेकंड के अंदर होता है। जल का या हाइड्रोलाइसिस जो होता है वो कहाँ पर होता है, फोटोसिस्टम सेकंड के अंदर होता है। टूटने के अंदर क्या क्या बनेगा, H plus आयन निकलते हैं, ऑक्सीजन निकलते हैं और साथ में इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, और यही इलेक्ट्रॉन फोटोसिस्टम सेकंड को फिर से दे दिए जाते हैं। <clears throat> क्लियर हुआ इतना, ठीक है। इससे ऑक्सीजन उत्पन्न होती है। ये ऑक्सीजन आपको पता है प्रकाश संश्लेषण का एक प्योर प्रोडक्ट होता है जो स्टोमेटा के थ्रू डिफ्यूज हो जाती है, यानी बाहर निकल जाती है। अब फोटोसिस्टम फर्स्ट से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन फोटोसिस्टम सेकंड से उपलब्ध करवाए जाते हैं। जैसे मैंने कहा ना, ये जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन होती है इसके द्वारा इलेक्ट्रॉन घूमकर फोटोसिस्टम फर्स्ट तक आते हैं और फोटोसिस्टम फर्स्ट से इलेक्ट्रॉन कहाँ पे जाते हैं, N A D P positive के पास जाते हैं, जो इसको अपचयित करके क्या बना देता है, N A D P H बना देता है। ठीक है, तो फोटोसिस्टम फर्स्ट के पास इलेक्ट्रॉन की आपूर्ति कहाँ से हो रही है, फोटोसिस्टम सेकंड से हो रही है, और सेकंड के पास कहाँ से हो रही है, वाटर के टूटने से हो रही है। क्लियर हो गया ना पॉइंट अच्छे से, ओके।
तो इसके अंदर एक इक्वेशन दे रखी है हाइड्रोलाइसिस की, याद रखना, मैं फिर से बता रहा हूँ। ये जो पानी का टूटना यानी हाइड्रोलाइसिस जो होता है वो मोस्टली किसके प्रेजेंस में होता है, मैग्नीज एंड क्लोरीन के प्रेजेंस में होते हैं। कुछ बुक के अंदर ये कैल्शियम भी दे रखा है, लेकिन दो ही आपको एलिमेंट्स याद रखना है, जिसके अकॉर्डिंग क्या बनता है, दो वाटर के मॉलिक्यूल जब टूटते हैं तो चार एच प्लस बनते हैं, साथ में एक ऑक्सीजन निकलता है और साथ में चार इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिलीज होते हैं। इतनी बात क्लियर हो गई? ओके। ये जो पानी टूट रहा है वो कहाँ पर टूटता है? ये थाइलोकोइड की इनर मेम्ब्रेन के अंदर टूटता है, अंदर के साइड टूटता है, जिसको हम लोग ल्यूमेन बोलते हैं, जिसको हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, अवकाशिका बोलते हैं। तो इस दौरान बनने वाले प्रोटॉन्स एवं H2 यानी ऑक्सीजन जो होता है वो कहाँ पर मुक्त होंगे, ल्यूमेन के अंदर मुक्त होते हैं, झिल्लिका के बाहर नहीं होते हैं। इतनी बात क्लियर हो गई? ओके। अब बात करते हैं चक्रीय एवं अचक्रीय फोटोफॉस्फोराइलेशन। हमने जेड स्कीम देख ली थी, यहाँ पर देखेंगे हम लोग साइक्लिक वाला भी। तो जीवों के अंदर ऑक्सीकरणीय पदार्थों से ऊर्जा निकालने तथा उसे बंद ऊर्जा के रूप में संचय करने की क्षमता होती है। देखो फोटोफॉस्फोराइलेशन क्या होता है, चलो इससे पहले मैं बताता हूँ फॉस्फोराइलेशन क्या होता है। देखो फॉस्फोराइलेशन वो प्रोसेस होती है जिसके अंदर ऊर्जा का स्टोरेज किसी भी बंद के रूप में होता है। जैसे मैं आपको बताऊं, एडीपी के साथ में इनऑर्गेनिक फॉस्फेट यानी कि अकार्बनिक फॉस्फेट जुड़ता है तो नया बंध बनता है। ये जो ऊर्जा होती है उस बंध के रूप में स्टोर्ड होती है, यानी कि ATP sorry ADP plus IP मिलकर क्या बनाता है, एटीपी बनाता है। जैसे एटीपी का निर्माण होता है तो बनने वाला जो बॉन्ड होता है उसके अंदर ऊर्जा स्टोर होती है। याद रखना, बनने वाला जो रासायनिक बंध होता है उसके अंदर ऊर्जा स्टोर होती है। देखना, विशेष पदार्थ जैसे कि एटीपी की बात करें तो इस ऊर्जा को अपने रासायनिक बंध के अंदर वो संजोए रखते हैं। ठीक है, रासायनिक बंध कैसे बना होगा, एडीपी प्लस आईपी दोनों जुड़कर एटीपी बनाए थे। जब एडीपी और आईपी जुड़े थे तब रासायनिक बंध बना था और ऊर्जा उसी रासायनिक बंध के अंदर स्टोर्ड है। कोशिका की दीवारें, चाहे वो माइटोकॉन्ड्रिया या फिर क्लोरोप्लास्ट, इन दोनों के अंदर एटीपी का संश्लेषण होता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फॉस्फोराइलेशन बोलते हैं। यानी सिंपल पता चल गया एटीपी का निर्माण ही क्या कहलाता है, फॉस्फोराइलेशन कहलाता है। लेकिन जब ये एटीपी का निर्माण अगर लाइट की प्रेजेंस में हो रहा है तब इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फोटोफॉस्फोराइलेशन बोलते हैं। तो फोटोफॉस्फोराइलेशन क्या होता है, ये वो प्रोसेस होती है जिसमें प्रकाश की उपस्थिति में एडीपी और आईपी यानी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जुड़कर एटीपी का निर्माण करते हैं। क्लियर हो गया पॉइंट? ओके ओके then हम लोग बात करते हैं जब दो फोटो सिस्टम क्रमिक कार्य करते हैं, यानी जैसे हमने जेड स्कीम के अंदर देख लिया था तो उसके अंदर सेकंड पहले काम करता है और फर्स्ट बाद में काम कर रहा था, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन बोल रहे थे। ठीक है, जो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन बोल रहे थे। नॉन साइक्लिक का मतलब इलेक्ट्रॉन वापस घूम के नहीं आ रहा इसके अंदर। ठीक है, लेकिन इसमें क्या हो रहा था, दोनों फोटो सिस्टम एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन से जुड़े होते हैं, जिसके अंदर क्या क्या आ रहा था, ध्यान से फियोफाइटिन आ रहा था, प्लास्टोक्विनोन आ रहा था, साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स आ रहा था, प्लास्टोसाइनिन आ रहा था। ये सभी मिलकर क्या बना रहे थे, इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला बना रहे थे। इनके द्वारा जुड़े होते, जिसको हमने क्या बोला था, जेड स्कीम बोला था, जिसमें एटीपी एनएडीपीएच का निर्माण हो रहा था। लेकिन जब केवल और केवल फोटोसिस्टम फर्स्ट ही क्रियाशील हो, यानी केवल फोटोसिस्टम फर्स्ट ही काम करे, तो याद रखना इसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन हम लोग बोलते हैं। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा कि फोटोसिस्टम फर्स्ट कब काम करता है? जब मान लो एटीपी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो या फिर 680 नैनोमीटर से ज़्यादा की वेवलेंथ आ रही हो, उस कंडीशन के अंदर फोटोसिस्टम फर्स्ट क्रियाशील होता है। अब मैंने आपको ये भी बताया था फोटोसिस्टम फर्स्ट जो होता है ये केवल और केवल स्ट्रोमा लेमिला के अंदर ही प्रेजेंट होता है। तो फोटोसिस्टम फर्स्ट के अंदर इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, घूमते रहते हैं। फॉस्फोराइलेशन इलेक्ट्रॉन साइक्लिक प्रवाह के कारण होता है, यानी यहाँ पर चक्रीय प्रवाह हमको देखने को मिलता है। ये संभवतः कहाँ पर होता है, only and only stroma lamella के अंदर देखने को मिलता है। ग्रेना की झिल्ली अथवा लेमिला के अंदर दो, आपको पता है दोनों होता है, फोटोसिस्टम फर्स्ट भी होता है, सेकंड भी होता है, ठीक है। यानी थाइलेकोइड की बात कर रही है, थाइलेकोइड के अंदर फोटोसिस्टम फर्स्ट भी होता है, सेकंड भी होता है, दोनों ही होते हैं। लेकिन स्ट्रोमा लेमिला के अंदर केवल और केवल फोटोसिस्टम फर्स्ट होता है, यानी कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें नहीं होगा, ना तो यहाँ पर फोटोसिस्टम सेकेंड होता है और ना ही एनएडीपी रिडक्टेज एंजाइम होता है, यानी कि इसके अंदर एनएडीपीएच का निर्माण नहीं होगा। अब एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन एनएडीपी पॉजिटिव से पारित नहीं होता है, बल्कि फोटोसिस्टम फर्स्ट कॉम्प्लेक्स में इलेक्ट्रॉन प्रवाह श्रृंखला के द्वारा चक्रित रहता है। समझ गए, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन एनएडीपी को अपचयित नहीं करता, ये वापस से घूम के आ जाता है। किसको मिलता है ये याद रखना, इलेक्ट्रॉन प्रवाह श्रृंखला के द्वारा वापस से फोटोसिस्टम फर्स्ट के अंदर ये घूम के आ जाता है, इसलिए इसको एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, इसकी पूर्ति वापस से घूम के आने से हो जाती है। अदरवाइज आपको पता है फोटोसिस्टम सेकंड के अंदर इलेक्ट्रॉन जब एक बार निकल जाता है तो वापस घूम के नहीं आता है, उसकी पूर्ति कौन करता है, जल करता है। अतः चक्रीय प्रवाह में केवल और केवल एटीपी का निर्माण होता है, इंपॉर्टेंट है, अंडरलाइन कर लेना, ना कि एनएडीपीएच का। साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन तभी होता है जब जो लाइट होती है वो 680 नैनोमीटर से अधिक होती है। दोनों पॉइंट क्लियर हो गए, ओके। अब बात करते हैं chemo osmotic hypothesis. Chemo osmotic hypothesis हम लोगों ने पहले भी पढ़ा होगा, जब हमने माइटोकॉन्ड्रिया को अच्छे से पढ़ा होगा तो वहाँ पर भी हम लोग कीमो ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस देखते हैं और यहाँ पर भी देखेंगे, क्योंकि एटीपी का निर्माण यहाँ पर भी इसी बेसिस के अंदर होता है। इसको समझते हैं तो क्लोरोप्लास्ट में एटीपी कैसे संश्लेषित होती है ये इस चीज को बताता है। इस प्रक्रम का वर्णन रसोपरासरणी परिकल्पना, जिसको हम लोग कीमो ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस बोलते हैं, उसके द्वारा कर सकते हैं। श्वसन की भांति ही प्रकाश संश्लेषण में भी एटीपी का संश्लेषण एक झिल्ली के आर पार प्रोटॉन प्रवणता के कारण होता है। यानी कि कहने का मतलब है, ध्यान से देखना, ये थाइलेकोइड की मेम्ब्रेन है और यहाँ पर यहाँ पर पार्टिकल्स लगे होते हैं, यहाँ पर तो होता है एफ नोट और ये हेड वाला होता है एफ वन पार्टिकल। यहाँ पे C F naught, C F one, C chloroplast के लिए आता है। अंदर एच प्लस आयन की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हमको पहले बनानी होती है, उससे क्या होता है एच प्लस यानी जो हाइड्रोजन ग्रेडियंट होता है, प्रोटॉन ग्रेडियंट जो होता है, उसके कारण एच प्लस इस एफ नोट से बाहर आता है। जैसे बाहर आता है तो इसका जो हेड होता है एफ वन, ये रोटेट होता है, जिससे एटीपी सिंथेटेज एंजाइम के द्वारा एटीपी का निर्माण होता है। सिंपल लैंग्वेज में तो ये है। अब इसको भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं भाई, ध्यान से देखना।
यहाँ पर यह झिल्लिकाई थाइलेकोइड की होती है, यानी कि जिस झिल्ली के आर पार प्रोटॉन ग्रेडियंट होता है, ठीक है, प्रोटॉन प्रवणता जो बनती है वो कौन सी झिल्ली होती है, थाइलेकोइड की झिल्ली होती है। यानी कहने का मतलब थाइलेकोइड के अंदर H plus की सांद्रता बहुत ज़्यादा है और स्ट्रोमा के अंदर H plus की सांद्रता कम है। तो ये झिल्ली कौन सी यूज हो रही है, थाइलेकोइड वाली झिल्ली यूज हो रही है। यहाँ पर एक अंतर यह है, प्रोटॉन झिल्लिका के अंदर की ओर अर्थात ल्यूमेन अवकाशिका के अंदर संचित होता है, यानी कि ये ल्यूमेन है जिसको मैंने आपको पहले भी बताया था, थाइलेकोइड के अंदर की जो साइड होती है उसको हम लोग अवकाश का ल्यूमेन बोलते हैं। श्वसन के अंदर अगर श्वसन की बात करें तो ये कहाँ पर होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर कहाँ पर होता है H plus ion, इसकी पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस के अंदर होता है। ये पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल, ये क्रिस्टी होती है यहाँ पर, ठीक है। तो इसके अंदर ये आउटर मेम्ब्रेन होती है, क्रिस्टी वाली होगी, इन दोनों के बीच में H plus ion होता है। यहाँ पे लिखा है प्रोटॉन माइटोकॉन्ड्रिया की अंतरा झिल्ली, अंतरा झिल्ली का मतलब होता है आउटर और क्रिस्टी दोनों के बीच वाला अवकाशिका के अंदर संचित होता है जब इलेक्ट्रॉन ईटीएस यानी कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम से गुजरते हैं तब। इतनी बात क्लियर होगी, ओके। हमको बात करना होता है इसके क्लोरोप्लास्ट के अंदर कीमो ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस के बारे में। तो ये समझने, ये समझे कि किन कारणों से प्रोटॉन प्रवणता यानी ग्रेडियंट झिल्लिका के आर पार होती है। कहने का मतलब है ये क्लोरोप्लास्ट है, इसके अंदर मैंने एक थाइलेकोइड बनाया है, तो ये होता है स्ट्रोमा वाला पार्ट और ये है थाइलेकोइड, इसके अंदर है ल्यूमेन। तो ल्यूमेन के अंदर H plus की सांद्रता हमको ज़्यादा बढ़ानी है और बाहर H plus सांद्रता हमको कम करनी है। इसके तीन रीजन होते हैं, तीन कारण होते हैं। तीन कारण कौन कौन सा? पहला देखो, ल्यूमेन के अंदर पानी टूटता है, ल्यूमेन के अंदर पानी टूटेगा तो ऑब्वियस सी बात है H plus ion की सांद्रता बढ़ेगी। तो पहला तो कंडीशन हमको याद रखना, जल के टूटने से बढ़ गई। दूसरा याद रखना <clears throat> दूसरा क्या याद रखना, ध्यान से देखना, ये थाइलेकोइड मैंने बनाया बड़ा, ठीक है। इसके अंदर जब वो इलेक्ट्रॉन मूव करता है तो हमने एक चीज और देखी थी, प्लास्टोक्विनोन। प्लास्टोक्विनोन जो होता है वो एक्चुअली इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट नहीं करता, इलेक्ट्रॉन वाहक नहीं होता, इलेक्ट्रॉन कैरियर नहीं होता। प्लास्टोक्विनोन एक्चुअली प्रोटॉन कैरियर होता है, ये हाइड्रोजन को कैरी करता है। तो ये क्या करता है, जैसे इलेक्ट्रॉन को साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स की तरफ मूव करता है उस दौरान ये H plus ion stroma से लेकर अंदर के साइड फेंक देता है, ठीक है, ल्यूमेन के अंदर। तो दूसरा ये भी प्रोटॉन की सांद्रता बढ़ा रहा है ल्यूमेन में। और थर्ड बात करते हैं, आपको पता है कि जो फोटोसिस्टम फर्स्ट होता है जहां पर NADP reductase enzyme लगा होता है, ये लगा होता है स्ट्रोमा की साइड में, ये यहाँ पर लगा होता है। तो ये जो H plus ion use करता है वो स्ट्रोमा वाला यूज करता है। तो उस कंडीशन के अंदर भी स्ट्रोमा में कम हो गया तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है बढ़ गया। चलो तीनों को ध्यान से पढ़ते हैं। जल के अणु का विघटन यानी टूटना झिल्लिका के अंदर की तरफ होता है, यानी कि ल्यूमेन के अंदर होता है। अतः जल के टूटने से उत्पन्न हाइड्रोजन आयन या फिर ऐसे बोले प्रोटॉन थाइलेकोइड की ल्यूमेन के अंदर संचित हो गए। पहला तो रीजन ये। दूसरा, जैसे ही इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के माध्यम से गति करते हैं, इलेक्ट्रॉन कहां से गति करेंगे, इलेक्ट्रॉन <clears throat> photosystem के माध्यम से गति करते हैं तो प्रोटॉन झिल्लिका के पार चला जाता है। ऐसा इसलिए होता है, देखना, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का प्राथमिक ग्राही कौन सा है, फियोफाइटिन। क्योंकि फोटोसिस्टम सेकंड की बात करें फियोफाइटिन जो कि झिल्लिका के बाहर की ओर स्थित होता है, वह अपने इलेक्ट्रॉन किसको देता है? मैंने आपको बताया था प्लास्टोक्विनोन को देता है। अपने इलेक्ट्रॉन को, अपने इलेक्ट्रॉन को एक इलेक्ट्रॉन वाहक को स्थानांतरित नहीं करता, यानी प्लास्टोक्विनोन जो होता है वो इलेक्ट्रॉन वाहक, इलेक्ट्रॉन कैरियर नहीं होता है, जबकि क्या होता है, ये हाइड्रोजन कैरियर होता है, ये प्रोटॉन कैरियर होता है प्लास्टोक्विनोन। इंपॉर्टेंट है, एम्स वाला क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। ओके, अतः इलेक्ट्रॉन प्रवाह के समय, यानी जब इलेक्ट्रॉन आगे ट्रांसफर करता है साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स को, तब ये क्या करता है, स्ट्रोमा से एक हाइड्रोजन यानी एक प्रोटॉन को लेता है और उस अणु को अपने इलेक्ट्रॉन को, तो यह अणु अपने इलेक्ट्रॉन को फिर झिल्लिका के अंदर यानी ल्यूमेन के अंदर धकेल देता है। तो ऐसे भी आपको पता है ल्यूमेन के अंदर H plus ion की कंसंट्रेशन बढ़ रही है, दो रीजन हो गए। थर्ड, NADP reductase enzyme जो होता है वो झिल्लिका के स्ट्रोमा की ओर होता है, यानी फोटोसिस्टम फर्स्ट के इलेक्ट्रॉन ग्राही से आने वाला इलेक्ट्रॉन के साथ साथ ये प्रोटॉन जो लेता है वो कहाँ से लेता है, याद रखना स्ट्रोमा वाले भाग से लेता है। कहाँ से लेता है, यहाँ इसमें लिखा है प्रोटॉन जो होता है वो स्ट्रोमा यानी पिट्टिका से आते हैं। तो यहाँ पे दे भी रखा है, ध्यान से देखना, ये तो होता है स्ट्रोमा वाला पार्ट और ये होता है ल्यूमेन, ल्यूमेन वाला पार्ट थाइलेकोइड के अंदर। अब यहाँ पर देखो N A D P H, N A D P positive से N A D P H बन रहा है, ठीक है, N A D P H positive या फिर इसको हम लोग H plus भी, ये भी हम लोग बोलते हैं। ये कहाँ पर हो रहा है, ये स्ट्रोमा के साइड हो रहा है, यानी ये स्ट्रोमा के बाहर की तरफ ये लगा होता है। जो H plus ये यूज करता है वो स्ट्रोमा से कर रहा है। ओके, देखो साइटोक्रोम यहाँ पे देखो दे रखा है, साइटोक्रोम बी और साइटोक्रोम एफ दे रखा है। तो यहाँ पर जो प्रोटॉन कैरियर होता है वो एक्चुअली कौन सा है, प्लास्टोक्विनोन है, जो आप लोगों को याद रखना है। ये क्या करता है, प्रोटॉन को इस ल्यूमेन के अंदर धकेल देता है। <clears throat> Clear हो गया। अब अंदर H plus ion की कंसंट्रेशन ज़्यादा है और बाहर H plus ion की कंसंट्रेशन कम है, तो ध्यान से समझना, ये H plus ion forcefully दाब के साथ कहाँ पे जाता है, इस एफ नॉट टनल से इस एफ वन हेड की साइड जाता है। जैसे ये रोटेट होता है तो यहाँ पर ये एडीपी से एटीपी का फॉर्मेशन करता है। क्लियर हो गया इतना, एडीपी से एटीपी का फॉर्मेशन करता है। इसको हम लोग बोलते हैं कीमो ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस। अतः क्लोरोप्लास्ट में स्थित स्ट्रोमा में प्रोटॉन की संख्या कम हो जाती है, यानी तीनों कंडीशन के अंदर स्ट्रोमा के अंदर तो प्रोटॉन की संख्या कम होगी, लेकिन ल्यूमेन के अंदर यानी अवकाशिका के अंदर प्रोटॉन की संख्या ज़्यादा हो जाती है। इस प्रकार से थाइलेकोइड झिल्लिका से आर पार एक प्रोटॉन प्रवणता यानी प्रोटॉन ग्रेडियंट उत्पन्न हो जाता है, जो आपको पता है इस ग्रेडियंट के कारण आपको पता है ल्यूमेन के अंदर H plus ion बढ़ेंगे तो ऑब्वियसली बात है पीएच क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, यानी कि मीडियम एसिडिक हो गया। हमारे लिए प्रोटॉन प्रवणता इतना महत्वपूर्ण क्यों है भाई, इसको ध्यान से समझते हैं, क्योंकि आपको पता है जैसे ये प्रवणता टूटती है तो यहाँ से एनर्जी रिलीज होती है, और जैसे ही प्रवणता टूटती है, कैसे टूटेगी ध्यान से समझना, प्रोटॉन झिल्लिका में मौजूद एटीपीएच के पारगमन वाहिका, जैसे मैंने आपको बताया एफ नॉट, इसके माध्यम से स्ट्रोमा की तरफ गति करेंगे। एफ नॉट से कहाँ पे जाते हैं, एफ वन, एफ नॉट से कहाँ जाएंगे, एफ वन। तो इसने बीच में कुछ और बोल रखा है कि आपने अध्याय बारह के अंदर एटीपी और एटीपीएच एंजाइम के बारे में पढ़ा होगा।
आपको याद होगा कि एटीपीएच एंजाइम के दो भाग होते हैं, एक तो एफ नोट भाग होता है और एक एफ वन भाग होता है। एफ नोट पार्ट कहाँ पर होता है? एफ नोट होता है उस झिल्लिका के अंदर धंसा रहता है, और एफ वन जो हेड वाला पार्ट होता है वो स्ट्रोमा की साइड बाहर निकला रहता है। जिसने लिखा एफ वन का थाइलाकोइड की बाहरी सतह यानी स्ट्रोमा की ओर ये एफ वन पार्ट होता है। प्रवणता जैसी टूटती है तो पर्याप्त ऊर्जा प्रदान करता है, जिसके कारण एटीपीएच के जो कण होते हैं, एटीपीएच के जो कण होते हैं वो एफ वन के स्वरूपण यानी उसको रोटेट करते हैं, और जिससे क्या होता है, जिससे ये एटीपीएच एंजाइम ऊर्जा से प्रचुर एटीपी का संश्लेषण करते हैं। बहुत इजी पॉइंट है, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कीमो ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस के लिए क्या क्या जरूरत होता है। एक झिल्लिका चाहिए जो कि हमने थाइलाकोइड की झिल्ली ली थी, प्रोटॉन पंप चाहिए, एक इलेक्ट्रॉन प्रवणता चाहिए यानी अंदर ज़्यादा और बाहर प्रवण, प्रोटॉन की जो संख्या होती है वो कम होनी चाहिए, साथ साथ एटीपीएच एंजाइम की यहाँ पर आवश्यकता होती है। प्रोटॉन को, अब ये इसको पूरा समराइज कर रखा है, ध्यान से देखना, पूरा पैरा को समराइज इसने कर रखा है। प्रोटॉन को एक झिल्लिका के आर पार पंप करने के लिए ऊर्जा का उपयोग होता है ताकि थाइलाकोइड ल्यूमेन में एक प्रवणता अथवा प्रोटॉन की उच्च सांद्रता पैदा हो सके। तो ल्यूमेन के अंदर एच प्लस एन बहुत ज़्यादा है, वहां पर उसकी सांद्रता ज़्यादा हो गई। अब क्या होता है, एटीपीएच के पास एक चैनल जिसको हम लोग एफ नोट एफ वन बोलते हैं तथा नलिका होती है जो झिल्लिका के आर पार प्रोटॉन को विसरण का अवसर देती है। अब ये एटीपीएच एंजाइम को सक्रिय करने के लिए पर्याप्त ऊर्जा छोड़ता है जो कि एटीपी संश्लेषण को प्रेरित करता है। ये उसी चीज को समराइज कर रखा है जो हमने ऊपर पढ़ा था। इतनी बात क्लियर हो गई। ओके, तो इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता से उत्पादित एनएडीपीएच के साथ एटीपी भी स्ट्रोमा के अंदर संपन्न होने वाले जैव संश्लेषण में तुरंत उपयोग कर लिए जाएंगे। यानी कहने का मतलब है जो लाइट रिएक्शन के अंदर, प्रकाश अभिक्रिया के अंदर एटीपी और एनएडीपीएच का फॉर्मेशन हुआ है, ये अब जैव संश्लेषण यानी कि बायोसिंथेटिक फेज के अंदर तुरंत यूज कर लिए जाएंगे, जो कि CO2 से ग्लूकोज सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स बनाने के काम आता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, शर्करा यानी फूड का फॉर्मेशन ये कर लेंगे। इतनी बात क्लियर हो गई। ओके, अब ध्यान से देखना एटीपी और एनएडीपीएच का यूज कहाँ होता है, उपयोग कहाँ होता है। पॉइंट <clears throat> देखो, लाइट रिएक्शन के हमने हमने क्या क्या देखा था, क्या क्या बन गया था, एटीपी बन गए थे, एनएडीपीएच बन गया था और ऑक्सीजन बन गया था। तीन चीजें बन गई थी लाइट रिएक्शन के अंदर। ठीक है, ऑक्सीजन तो आपको पता है स्टोमेटा के द्वारा बाहर डिफ्यूज हो जाएगा, एनवायरनमेंट के अंदर रिलीज हो जाएगा, जबकि एटीपी और एनएडीपीएच जो होता है उनका उपयोग आहार यानी शर्करा को संश्लेषित करने वाली अभिक्रिया के अंदर होता है। इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं बायोसिंथेटिक फेज। बायोसिंथेटिक फेज किसको बोलते हैं अगर आपसे पूछा जाए तो बायोसिंथेटिक फेज उसको बोलते हैं जिसमें CO2 का फिक्सेशन होता है कार्बोहाइड्रेट बनाने के अंदर, जिसमें CO2 carbohydrate के अंदर कन्वर्ट होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बायोसिंथेटिक फेज बोलते हैं। यह प्रक्रिया परोक्ष रूप में, परोक्ष यानी कि डायरेक्टली लाइट के ऊपर निर्भर नहीं होती। डार्क रिएक्शन जो होती है वो डायरेक्टली लाइट के ऊपर रिएक्शन नहीं होती, लेकिन ये लाइट के जो प्रोडक्ट होते हैं लाइक एटीपी हो गया, एनएडीपीएच हो गया, इनके ऊपर रहती है, साथ ही साथ CO2 और H2O के ऊपर भी निर्भर होती है।
आप शायद ये आश्चर्य कर सकते हैं कि इसकी सत्यता की जांच कैसे की जा सकती है। बहुत ईजी है, यानी कि डार्क रिएक्शन कब चलती है ये बहुत ईजी है। जैसे ही प्रकाश उपलब्ध करवाते, जैसे ही लाइट रिएक्शन होती है उसके बाद प्रकाश उपलब्ध न होने के तुरंत बाद अगर हम देखेंगे तो कुछ समय तक ये जैव संश्लेषण जो फेज होता है वो जारी रहता है, क्योंकि आपको पता है लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट मिलेंगे तो जितनी देर तक इनके पास एटीपी और एनएडीपीएच रहेगा उतनी देर तक ये फूड का फॉर्मेशन करते रहेंगे, यानी कुछ समय तक ये रिएक्शन यानी डार्क रिएक्शन चलती है, उसके बाद ये बंद हो जाएगी। जैसे वापस से हम इसको लाइट में रखेंगे तो फिर से ये Photosynthesis करना स्टार्ट कर देगा। ओके, ठीक है। तो उन्होंने एक स्टेटमेंट बता रखा है कि जैव संश्लेषण वो डार्क रिएक्शन कहना क्या एक मिथ्या है। देखो इसने आगे बता रखा है अपने साथियों के बीच इसकी चर्चा करें, साथी तो नहीं है, चलो मैं आपके साथ ही चर्चा करता हूँ। डार्क रिएक्शन इसका मतलब ये कहना चाह रहा है कि क्या डार्क रिएक्शन अंधेरे के अंदर होती है, क्या ये सही बात है या गलत बात है? देखो ये गलत बात है, जरूरी नहीं है डार्क रिएक्शन अंधेरे में हो, डार्क रिएक्शन लाइट में भी हो सकती है, इसको लाइट की रिक्वायरमेंट नहीं होती, लेकिन ये स्पॉन्टेनियस होती है। जैसे लाइट रिएक्शन होती है, प्रोडक्ट बनता है, उसके बाद तुरंत ये चलती रहती है, तो ये दिन में भी होती है, याद रखना, याद रखना ये दिन में भी होती है। हाँ, इसके लिए एक अच्छा वर्ड यूज करें तो वो हो सकता है light independent reaction. Biosynthetic phase को हम लोग कह सकते हैं लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन भी हम लोग बोलते हैं, क्योंकि ये लाइट पे डिपेंड नहीं है, लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट के ऊपर ये डिपेंड है। अब बायोसिंथेटिक फेज के अंदर एटीपी और एनएडीपीएच का यूज कैसे होता है ये हम लोग देखते हैं। हम पहले देख चुके हैं कि H2O के साथ CO2 मिलने से CH2O का होल N, ये एक्चुअली कार्बोहाइड्रेट का एक जनरल फॉर्मूला होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं CH2O का होल N। ये वैज्ञानिकों की रुचि भी थी कि उन्होंने ये खोजा कि यह प्रक्रिया कैसे संपन्न होती है, यानी कि सिंपल सी बात है ये जो डार्क रिएक्शन है वो किस तरह से संपन्न होती है। तो ये जाना कि CO2 के प्रतिक्रिया में आने से अथवा यौगिकीकरण से कौन सा पहला प्रोडक्ट बनता है। साइंटिस्ट ये देखना चाहते थे कि CO2 से कोई भी कंपाउंड जुड़कर पहला प्रोडक्ट कौन सा बनाता है। सेकेंड वर्ल्ड वार के ठीक बाद ही जो radioactive isotope second world war में यूज हुआ था, उसके बाद ही एक साइंटिस्ट थे जिसका नाम था मेलविन कैल्विन, उन्होंने यूज करना स्टार्ट कर दिया। उन्होंने CO2 जो लिया था उसका कार्बन C14 वाला यूज किया था, C14 वाला आइसोटोप उन्होंने यूज किया था और अपने इन्होंने रिएक्शन करवाया था डार्क रिएक्शन के अंदर। फिर उन्होंने स्टेप बाय स्टेप कुछ प्रोडक्ट्स को देखा, इनको पता चला कि जो पहला प्रोडक्ट बना था वो तीन कार्बन का बना था। बस इतना इनको पता चल गया था कि जो पहला प्रोडक्ट बना था वो कितने कार्बन का बना था, तीन कार्बन का कोई ना कोई ऑर्गेनिक एसिड उनको पता चल गया था।
इसके साथ ही उसने ये संपूर्ण बायोसिंथेटिक फेज की खोज की थी, जिसको हम लोग आज क्या बोलते हैं, केल्विन साइकिल बोलते हैं। और उसका पहला प्रोडक्ट का नाम भी हम आज हमको पता है, जिसका नाम है थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। ये थ्री क्यों बोलते हैं? क्योंकि तीन नंबर कार्बन के ऊपर फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट होता है, जिसको हम लोग शॉर्ट में थ्री पीजीए भी बोलते हैं। तो इसने पूछ रखा है कि इसमें कितने कार्बन परमाणु होते हैं, भैया तीन कार्बन परमाणु इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। इतनी बात क्लियर होगी? ओके। अब देखो, वैज्ञानिकों ने जानने का यह भी प्रयत्न किया कि क्या सभी पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन करके पहला प्रोडक्ट पीजीए ही बनाते हैं क्या? तो उन्होंने अलग अलग प्लांट्स के ऊपर स्टडी करना स्टार्ट कर दिया। तो उन्होंने शोध किया, उन्होंने चेक किया कि जहां पर CO2 का यौगिकीकरण का पहला स्थायी उत्पाद एक कार्बनिक एसिड ही बनता है, यानी कुछ प्लांट्स ऐसे थे जिनके अंदर CO2 को फिक्सेशन करने के बाद पहला स्थायी उत्पाद जो था वो एक कोई ना कोई ऑर्गेनिक एसिड ही था, लेकिन अब वो तीन कार्बन का ना, तीन कार्बन का नहीं था, अब वो कितने कार्बन का था, चार कार्बन का था। तो चार कार्बन परमाणु का पहला स्थायी उत्पाद इन्होंने कुछ प्लांट्स के अंदर देखे, जिसका नाम था ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। ये भी एक ऑर्गेनिक एसिड है, जिसको शॉर्ट में हम लोग क्या बोलते हैं, ओ ए ए बोलते हैं। तो अब हमारे पास दो टाइप के प्लांट है, एक तो सी थ्री प्लांट और एक सी फोर प्लांट, एक सी फोर और एक सी थ्री। सी थ्री प्लांट या सी थ्री पाथवे उसको बोलते हैं जिसके अंदर प्राइमरी जो फर्स्ट स्थायी उत्पाद या प्राइमरी जो प्रोडक्ट बनता है वो तीन कार्बन का बनता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सी थ्री पाथवे, जिसका नाम था पीजीए था। और ऐसे प्लांट जिसके अंदर प्राइमरी यानी फर्स्ट स्थायी उत्पाद चार कार्बन का बन रहा था, जिसको हम लोग ऑक्जेलो एसिटिक एसिड बोल रहे थे, उनको हम लोग बोलते हैं सी फोर प्लांट या फिर सी फोर पाथवे बोलते हैं। तो इन्होंने बता भी रखा आगे, CO2 यौगिकीकरण का पहला उत्पाद जिनमें सी थ्री अम्ल बन रहा था, जिसको पीजीए बोल रहे थे, उसको तो हम लोग सी थ्री पाथवे बोलते हैं। और जिनका पहला प्रोडक्ट चार कार्बन का ओ ए ए ऑक्जेलो एसिटिक एसिड बन रहा था, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सी फोर पाथ बोलते हैं। ओके, क्लियर हो गया इतना, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं अब CO2 के प्राथमिक ग्राही यानी प्राइमरी एक्सेप्टर के बारे में बात करते हैं। तो देखो, ये तो पता चल गया कि CO2 जो है वो किसी न किसी कंपाउंड के साथ में अटैच होता है, मान लो कंपाउंड एक्स है, और क्या बनाता है, तीन कार्बन का पीजीए बनाता है। कितने कार्बन का बनाता है, तीन कार्बन का। तो भाई साइंटिस्ट ने देखा कि यार तीन कार्बन का प्राइमरी स्थायी उत्पाद बन रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है एक कार्बन तो कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 का है, तो हो सकता है दो कार्बन वाला कोई ना कोई प्रोडक्ट होगा जिसके साथ जुड़ कर ये तीन कार्बन का पीजीए बना रहा है। काफी लंबे समय तक ये चलता रहा, लेकिन दो कार्बन वाला अभी तक उनको नजर नहीं आया। उसके बाद तो उनको पता चल गया था कि ये दो कार्बन का नहीं था, ये कितने कार्बन का था, ये पांच कार्बन का था, जिसका नाम था आर यू बी पी था, आर यू बी पी था, जो कि टोटल मिलके छह कार्बन बन जाते, एक कार्बन डाइऑक्साइड वाला, पांच कार्बन का ये, और ये जो पीजीए बनता है ये एक नहीं दो बनते हैं, ठीक है, एक तो तीन कार्बन का, दो हो गए तो ये छह कार्बन का बनता है। चलिए रीडिंग लगाते हैं। CO2 को ग्राह्य करने के बाद तीन कार्बन वाला यौगिक बनता है जिसको हम लोग पीजीए बोलते हैं।
और ग्राही अणु एक पांच कार्बन वाला कीटो शुगर जिसको हम लोग क्या बोलते हैं आरयूबीपी, जिसका पूरा नाम होता है राइबुलोज वन फाइव बीस फॉस्फेट होता है। क्या आप में से किसी ने इस संभावना के बारे में सोचा था? अरे परेशान मत तो ये भाई, वैज्ञानिकों को भी इसे जानने में बहुत समय लगा था। जैसे मैंने अभी कहा था उनको पता नहीं चल रहा था कि दो कार्बन का कैसे है, तीन कार्बन का होगा या पांच का होगा, ठीक है। तो किसी निष्कर्ष पर पहुंचने से पहले बहुत सारे उन्होंने प्रयोग किए थे और उनको यह भी पता था कि पहला प्रोडक्ट फिक्स है, तीन कार्बन का ही होता है, ठीक है। तो उन्होंने प्राइमरी जो carbon dioxide, primary carbon dioxide जो एक्सेप्टर था, मोस्टली उन्होंने दो कार्बन का सोचा था पहले। उन्होंने पहले दो कार्बन का कंपाउंड को पहचानने के लिए बहुत सारे प्रयोग भी किए थे, लेकिन बाद में उनको पता चला कि पांच कार्बन वाले आरयूबीपी है, ठीक है, और एक कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड का टोटल मिलकर छह हो गए, और पीजीए जो बनता है वो दो बनते हैं, ठीक है। तो उसके बाद उन्होंने आरयूबीपी यानी राइबुलोज वन फाइव बीस फॉस्फेट की उन्होंने खोज की थी। अब बात करते हैं दोस्तों केल्विन साइकिल की बात करते हैं। ओके, देखो यहाँ तक अगर आप लोगों ने वीडियो देख रहा है, देख रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ओके, अब हम लोग बात करते हैं केल्विन साइकिल के बारे में। तो केल्विन और उनके साथी लोगों ने कंप्लीट पाथ का पता लगाया था। इसके अंदर तीन चीजें हम लोगों को देखने को मिलेगा, पहला कार्बोक्सिलेशन, दूसरा रिडक्शन और तीसरा रीजनरेशन। रीजनरेशन वो प्रोसेस होता है जिसके अंदर आरयूबीपी पुनः उत्पादित होता है। तो इस ये जो पाथ होता है वो साइक्लिक पाथ होता है जिसके अंदर आरयूबीपी वापस से बनता है, वापस से रीजनरेट हो जाता है। अब ये देखें कि केल्विन पाथ कैसे संचालित होता है और शर्करा कहाँ पर बनती है। शुरू से ही या शुरू में ही हम ये स्पष्ट रूप से समझ चुके हैं कि केल्विन साइकिल उन सभी पौधों में होता है जहां पर प्रकाश संश्लेषण होता है। अब ये मत सोचना है कि वो सी थ्री होगा, सी फोर होगा। देखो कोई भी प्लांट्स हो उन सभी के अंदर Photosynthesis होता है, तो ऑब्वियस सी बात है केल्विन साइकिल भी उनके अंदर होता है। अब हम लोग समझेंगे इस चक्र को हम लोग समझने वाले हैं। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। यहाँ से ये होता है आर यू बी पी. ये क्या है? आर यू बी पी. ये कितने कार्बन का है? पांच कार्बन का, और एक छः सी ओ टू हो गया, यानी टोटल छः कार्बन हो गए। पहला स्टेप होता है कार्बोक्सिलेशन। पहला स्टेप कौन सा होता है याद रखना, कार्बोक्सिलेशन, जिसके द्वारा क्या बनता है? थ्री पीजीए बनता है। एक्चुअली कितने बनते हैं ये? दो बनते हैं। एक कितने कार्बन का? तीन कार्बन का होता है, ठीक है। अब थ्री पीजीए से बनता है कीटोज, सॉरी ट्रायोज शुगर बनता है। थ्री पीजीए से क्या बनता है? ट्रायोज फॉस्फेट शुगर बनता है। दूसरा जो स्टेप आता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? रिडक्शन। ये अवकाश नहीं है, ये रिडक्शन है, ठीक है। अपचेन जिसको हम लोग बोलते हैं, अपचेन। इसमें एक्चुअली होता क्या है, जैसे रिडक्शन प्रोसेस होती है उस कंडीशन के अंदर दो एटीपी खर्च होती है। दो एटीपी से क्या बनेगा? दो एडीपी बनता है, और साथ में दो N A D P H two भी खर्च होता है, और साथ में इसके क्या बनेगा? एन ए, दो N A D P positive बनता है। तो यहाँ पर दो एटीपी और दो N A D P S दो खर्च होते हैं, और क्या बनता है? दो एडीपी और दो N A D P positive और I P का निर्माण होता है। इतनी बात क्लियर होगी, ठीक है। तो दूसरा स्टेप कौन सा होता है? रिडक्शन होता है, जिसके द्वारा क्या बनता है? शुगर का फॉर्मेशन होता है, यानी ये आगे जाके क्या बनता है? स्टार्च बनाता है, और ये हो सकता है स्टार्च शर्करा बनाता है और ये स्टार्च के फॉर्म में स्टोर हो जाता है। अब देखो आरयूबीपी खत्म हो रहा है तो इसको वापस से भी बनाना पड़ेगा। तो थर्ड स्टेप आती है रीजनरेशन, जिसको हम लोग बोलते हैं पुनरुद्भवन। इस कंडीशन के अंदर एक एटीपी का खर्चा होता है, यानी कि रीजनरेशन के अंदर कितने एटीपी कंज्यूम होते हैं, एक एटीपी कंज्यूम होते हैं। अगर आपसे पूछे एक केल्विन साइकिल के अंदर क्या क्या प्रोसेस हो रहा है, तो आपको पता है CO2 का यूटिलाइजेशन हो रहा है और क्या बन रहा है। देखो CO2 का इसके अंदर यूज हो रहा है, मैं एक का बता रहा हूं, तो यहाँ पर अगर मैं NADPH की बात करता हूं तो ध्यान से देखना, दो तो NADPH खर्च हो रहे हैं और तीन ATP खर्च हो रहा है। और ये साइकिल कितनी बार चलता है, छह टाइम चलता है, छह बार ये साइकिल चलता है। तो इसके अंदर याद रखना क्या इन हो रहा है, यानी कि अंदर क्या आ रहा है, CO2 अंदर आ रहा है, छह बार चल रहा है साइकिल, ध्यान से समझना, छह बार। और क्या निकल रहा है बाहर, C six H twelve O six हमको ये प्राप्त हो रहा है। अब एक बार के अंदर दो NADPH consume हो रहे हैं तो छह बार में कितने होंगे, बारह NADPH खर्च होंगे। एक साइकिल में तीन एटीपी खर्च हो रहे हैं तो छह साइकिल के अंदर कितने हो गए, अट्ठारह एटीपी खर्च होते हैं। ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इसके अंदर केल्विन साइकिल के अंदर तीन चरण दे रखे हैं। पहला कार्बोक्सिलीकरण, जिसको हम लोग कार्बोक्सिलेशन बोलते हैं फर्स्ट, दूसरा आता है रिडक्शन और थर्ड आता है रीजनरेशन। कार्बोक्सिलेशन की बात करते हैं तो इसके अंदर CO2 का फिक्सेशन होता है, यौगिकीकरण होता है, जिसके अंदर प्राइमरी एक स्थिर कार्बनिक मध्यस्थ बनता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, थ्री पीजीए बोलते हैं। केल्विन साइकिल के अंदर कार्बोक्सिलीकरण यानी कि जो कार्बोक्सिलेशन होता है वो एक अत्यधिक निर्णायक चरण होता है, जहां पर आरयूबीपी के कार्बोक्सिलीकरण के लिए CO2 का उपयोग करते हैं, यानी कि आरयूबीपी के साथ में कौन जुड़ रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड जुड़ रहा है। और ये जो प्रोसेस होती है कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में होती है, याद रखना रूबिस्को के प्रेजेंस में होती है, यानी कि ribulose one five bis phosphate carboxylase oxygenase के प्रेजेंस में ये हो रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या बनता है, थ्री पीजीए के दो अणु बनते हैं, दो अणु यानी एक कितने कार्बन का, तीन कार्बन का होता है। तो इस एंजाइम के अंदर ऑक्सीजनेज की क्षमता भी होती है, इसका पूरा नाम क्या बोल सकते हैं हम लोग इसको, ribulose one five bis phosphate carboxylase and oxygenase हम इसको बोलते हैं, शॉर्ट में रूबिस्को बोलते हैं। सेकेंड स्टेप की बात करते हैं तो वो है रिडक्शन यानी कि अपचयन, जिसको हम लोग बोलते हैं। यह प्रतिक्रिया यानी कि रिडक्शन वाली जो होती है इसके अंदर ग्लूकोज बनता है, याद रखना अगर आपसे पूछे ग्लूकोज कौन से फेज में बनता है तो रिडक्शन वाले अपचयन वाले फेज के अंदर, अपचयन वाले चरण के अंदर ग्लूकोज का निर्माण होता है। इस चरण के अंदर CO2 अणु के स्थिरीकरण हेतु ध्यान से मना दो तो एटीपी और दो ही NADPH, यहाँ पे लिखा होगा NADPH, तो दो एटीपी और दो NADPH का उपयोग होता है इसको अपचयन करने के लिए। इस बात के अंदर ग्लूकोज का एक अणु को बनाने के लिए CO2 के कितने अणु की रिक्वायर्ड होती है, छह अणुओं की रिक्वायर्ड होती है। तो ऑब्वियस सी बात है चक्रों की संख्या भी कितनी होती है, छह यहाँ पर साइक्लिक होने वाले हैं। थर्ड स्टेप आता है रीजनरेशन यानी पुनरुद्भव। तो ये किस चीज़ को वापस से बनाएगा, आरयूबीपी को वापस से बनाता है, यानी राइबुलोज वन फाइव बीस फॉस्फेट को ये वापस से बनाने का काम करता है। इस दौरान याद रखना एक एटीपी यहाँ पर खर्च हो जाती है। तो साइकिल कितने टाइम चलना है, याद रखना साइकिल चलना है छः बार, तो छः बार चलेगा, ऑब्वियस सी बात है इसके अंदर छः सी ओ टू यूज होंगे और क्या बनाएगा, एक ग्लूकोज बनाता है। अठारह एटीपी खर्च होती है, क्या बनाएगा, अठारह एडीपी बनाता है और बारह एनएडीपीएच खर्च होता है, जो बाहर क्या निकलता है, बारह एनएडीपीएच पॉजिटिव बाहर निकलते हैं।
ठीक है, तो याद रखना चक्रों की संख्या कितनी होती है, छह चक्रों की संख्या होती है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देख लिया था। कैल्विन साइकिल हम लोगों ने पढ़ लिया, सी थ्री साइकिल कंप्लीटली हमारे माइंड के अंदर सेट हो चुका है।